Bigg Boss season 17, Munawar Faruqui और उसकी जिंदगी। दोस्तों, हम जो करते हैं उसको हम लोग भरते हैं, गलतियां हो जाती हैं वो निकल जाती हैं। मुझे ऐसा लगता है कि हम सब बिग बॉस देखने वाले लोग शायद इसी चीज को देखना चाहते हैं, यानी आप, मैं, हम सारे व्यूअर्स, और ऐसी ही मेंटालिटी मेकर्स की भी हो गई है, क्योंकि हमें मजा शायद तभी आता है जब हम इन सब चीजों को देखते हैं। किसी और को बर्बाद होते हुए देखना, किसी और की इज्जत उतरते हुए देखना, किसी और को खराब होते हुए देखना, मेरा सही सामने वाले का गलत देखना। पता है, मनारा कल एक वर्ड बोल रही थी, सैडिस्टिक प्लेजर। शायद हम भी बिग बॉस के थ्रू खुद को, लोगों को प्रताड़ना में देखते हुए, तकलीफ में देखते हुए, दर्द में देखते हुए एक प्लेजर मिलता है हम लोगों को। एक बार सोच के देखते हैं कि बेसिकली ये शो क्या है। ये एक गेम शो है और इस गेम शो में कुछ गेम्स होने चाहिए। सबसे बड़ा अपने आप के अंदर एक गेम है कि 24/7 आपको कैमरास के बीच में अपने व्यक्तित्व को, अपनी पर्सनालिटी को दर्शाना है। मगर इस खेल के अंदर ये कौन सा पहलू है जिसके अंदर लोग बाहर से अंदर आ जाएंगे, आपकी बाहरी जिंदगी को अंदर घसीट के ले आएंगे। इसका मतलब या तो शायद बहुत सालों से चल रहा है ये शो, बहुत सालों से लगातार उस रिपीट मोड पर चलने की वजह से हम लोग बोर महसूस कर रहे हैं, हमें कुछ नया देखना है, इस वजह से इसमें एडॉन्स डाले जा रहे हैं। सीजन 13 में पारस के साथ भी ये सब कुछ हुआ था, मगर शायद पारस इतना इंपॉर्टेंट करेक्टर नहीं था सबके लिए, या फिर बाहर से आने वाली उसकी गर्लफ्रेंड, या फिर साथ में जो गर्लफ्रेंड बन रही थी, जो क्लेम कर रही थी, शायद वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं, क्योंकि लोगों ने उस चीज को इतना शायद उतना वैल्यू देना नहीं चाहा। मगर यहां पर munawar या तो सुर्खियों में ज्यादा है या इंपॉर्टेंट ज्यादा है, क्योंकि पिछले एक महीने से लगभग बिग बॉस लगातार इस चीज को खींच रहे हैं। वैसे देखा जाए तो सीजन के हर पहलू में munawar faruqui को लगातार इस्तेमाल कर रहे हैं। अब इसके पीछे रीजंस बहुत सारे हो सकते हैं, munawar सही, munawar गलत को तो हम छोड़ ही देते हैं, लेकिन अब जो munawar के हालात हैं और जिस तरीके का munawar का गेम है, जैसा munawar जा रहा है, अगर इन सब चीजों को देखें तो क्या हो गया ये? पिछले 10, 12, 14 दिन से लगातार हम सब लोग यहां पर बैठ करके आयशा को गलत बोल रहे थे कि वो फेम की भूखी है, वो नेम की भूखी है, और हम सब जने इस बोट में बैठे हुए थे कि नाजिला कितनी अच्छी है, वो आई नहीं, आयशा अंदर आ गई, डेस्परेट है, कामयाब होना चाहती होगी इसीलिए अंदर आ गई। और हम ही ऐसे नहीं है, सिर्फ अंदर जो साथ रह रहे हैं बिग बॉस में वो सारे लोग भी ऐसे ही। आज आप चिंटू और विकी को देख सकते हैं, आपको नफरत सी होने लगी होगी उनके कैरेक्टर और उनकी परफॉर्मेंस को देख करके कि कैसे मजे ले रहे हैं किसी की जिंदगी में उसकी धज्जियां उड़ने पर। तो शायद हम सबको ये पसंद है, क्योंकि जब munawar की हम तारीफ कर रहे थे तो कहीं ना कहीं हम आयशा की तो धज्जियां उड़ा ही रहे थे। और आज अगर हमें आयशा ठीक लग रही है, जैसा कि मुझे लगी 100% आयशा सही आज, तो हम munawar की धज्जियां उड़ाने को तैयार हैं। घर में लोग एक एक आदमी जाकर के इंटरेस्ट दिखा रहा है, बात सुनना चाहता है, बात में इन्वॉल्व होना चाहता है, कान लगाना चाहता है, munawar की गुद्दी पकड़ के भूखे प्यासे को पकड़ के क्लियर करवाना चाहता है कि कर क्लियर। आयशा नॉमिनेट होने पर सारी चीजों को बाहर निकाल देती है। और आयशा गलत कैसे हो सकती है, क्योंकि वो खुद कह रही है कि मैं पिछले 21 दिन से कोशिश कर रही हूं सारी चीजों को अपने दिल और जहन में दबाने की, because somewhere she is still in love with Munawar Faruqui. और न चाहते हुए भी किसी के, पर मैं यहां पर डेफिनेटली एक एज का बेनिफिट ऑफ डाउट भी आयशा को आज देना चाहता हूं। And really I am feeling so sorry Ayesha कि हमने तुम्हें यहां पे जज किया। कुछ पहलू हैं ऐसे जो आयशा को अभी भी एक शक के घेरे में लेकर जाते हैं, लेकिन नहीं, पहले हम बात करेंगे कि आयशा सही कैसे है। आयशा है सही यहां पर, वो बेबाक होकर के क्लियर चिल्ला चिल्ला करके यहां पर यह कह रही है कि मैं क्यों अंदर आई थी, मेरे आने का एजेंडा क्या था। हमने इस कोण से देखा कि munawar के प्यार में वो फिर आ गई, पर हमने इस कोण से नहीं देखा कि munawar उसको अपने प्यार में फिर लेकर के आ गया। munawar इतने दिन से उसकी परवाह कर रहा था, जिसे हम इज्जत का नाम दे रहे थे, तो munawar शायद उसकी परवाह इसीलिए कर रहा था कि munawar की कहीं वो इज्जत ना उतार दे। मैं बिल्कुल ज्यादा प्लेजेंटली या खुश होकर इस चीज को नहीं कह रहा हूं कि उस लड़की ने जो किया वो बेहतरीन था, नहीं नहीं, वो भी बिल्कुल अच्छा नहीं था जो उसने किया। जिस तरह से उसने अपने सो कॉल्ड रिश्ते को, इश्क को, प्यार को बदनाम किया, चिल्ला चिल्ला करके किया, वो भी अप्रिशिएटेड नहीं था। munawar देखो यहां पर चक्कर आए सबके सामने आयशा को, और आज आपकी भी कंडीशन वही थी कि आप भी अपनी हार्ट रेट चेक कराने गए थे। आपकी भी हालत ऐसी थी कि चद्दर ओढ़ के कोने में कहीं पड़े थे, क्योंकि आपने जब जैसे ही आयशा को छोड़ा वो भी ऐसे ही पड़ी थी। हमने उस पहलू को मजाक में लिया, मगर आज ये सब चीजें आपको वापस देखने को मिली। सो that's for sure कि अब यहां पर शायद अब इस हर चीज को क्लोजर मिलेगा, मगर आयशा ने लास्ट में भी ये चीज बोली कि ये ऐसे करता है, ये ट्राई कर रहा है ऐसे करने की, ऐसा है नहीं, ये रोएगा धोएगा, ऐसी चीजें करेगा। It's not BB17, it is BB personal life of Munawar Faruqui. Munna 100% गलत है, पर अभी ईशा इस बार ईशा बार की बात को लाकर करेक्टर पर बात की गलत है। munawar मुन्ना की बात करे तो सबको सुनाई है। Hypocrisy it's on peak. Varsha, मैं आपको एक चीज बताऊं वर्षा, सारे लोग कोशिश कितनी भी कर ले यहां पर, लेकिन munawar faruqui से गलतियां हुई हैं। और मैं नहीं कहूंगा बहुत आसानी से कि इंसान से गलतियां होती हैं, इस लड़की के साथ तो गलत हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं है। munawar ने 2 टाइमिंग्स भी की हैं। अब ये एक और लड़की के बारे में बता रही है कि munawar जब परेशान होगा, थक गया होगा, हार गया होगा, कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा, तो munawar ने जाके किसी से सलाह ली बड़े से कि मैं फंस रहा हूं, मैं थक रहा हूं, मैं डर रहा हूं, मुझे समझ में नहीं आ रहा मुझे क्या करना चाहिए। तो उसे किसी ने सलाह दी इन दोनों लड़कियों में से तेरे लिए बेहतर ये है। और ये चीज अमूमन लोगों के साथ भी जिंदगी में होती है कि जब वो दो लड़कियों के साथ रिश्ते में होते हैं, तीन के साथ होते हैं, तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं, उन्हें समझ में नहीं आता वो क्या करें। मगर जिस तरह आयशा आज आप नुमाइश कर रही थी कि बेसुरा गाने गाने नहीं आते, ऑटो ट्यून पे रहता है, लड़कियों को डीएम्स पे फंसाता है, लोग लड़कियों को झूठे तसल्लियां और वादे देता है, और अगर उसने नाजिला को ये वर्ड्स कहे हैं जो कि वो अल्लाह की कसम खा के कह रहा है उसने नहीं कहे हैं, और अगर नाजिला ने ये एड ऑन किया है तो नाजिला भी यहाँ पर गलत होती है कि 5 लाख रुपए देने से ज्यादा तो इसको कुछ उल्टा सीधा करके इसके साथ रह करके, क्योंकि ये भी इसी टाइप की लगती है कि इसके साथ उल्टा सीधा करो तो ये शायद ज्यादा खुश होकर के फ्री में काम कर लेगी। अगर ये सब आयशा ने सुना है, चाहे munawar ने कहा है, चाहे नाजिला ने munawar आयशा को बताया है, तो आयशा के लिए इससे ज्यादा गलत सुनना हो नहीं सकता। दोस्तों, हमें लड़की के पॉइंट ऑफ व्यू को बिल्कुल समझना पड़ेगा, क्योंकि वो तो चिल्ला करके रोड पर सबके सामने कह रही थी मैं हर बात को क्लियर करना चाहती हूँ, come and talk to me Munawar Faruqui. और आप अपने घर बैठ के समझ गए होंगे, मैं मेरे घर बैठ के समझ गया होऊंगा कि किया तो है munawar ने उसके साथ वो सब कुछ जो आप भी समझ रहे हैं और मैं भी समझ रहा हूं, और दिलासा, तसल्ली या वादा इसी चीज का दिया है कि हम फ्यूचर में साथ होंगे। तो अब इस पर मैं एक बार और कॉल आउट करना चाहता हूं कि कभी कभी फंस जाते हैं लड़के, और यहां पर जितने भी लोगों को लगे मैं उसकी कि मैं पीआर बनने की कोशिश कर रहा हूं, munawar का सपोर्ट कर रहा हूं, मैं नहीं कर रहा। वो लड़के गलत होते हैं जो ऐसे फंसते हैं। मैं कह रहा हूं कुछ फंस जाते हैं ऐसे लड़के, वो गलत होते हैं, लेकिन वो निकलने के लिए अमूमन जिंदगी में, आमतौर की जिंदगी में जो कैमरास पर नहीं होती, शायद उनके स्ट्रगल, उनके एफर्ट, उनकी प्रैक्टिसेस या उनका लोगों से बात करना किसी को दिखता नहीं है, लेकिन ये दिख रहा है। And I really want to say Ayesha, आप में बहुत हिम्मत है कि आपसे बर्दाश्त नहीं हुआ और आप यहां तक पहुंचे। If you are, जिस तरह से आपने अपनी बात को रखा, I just want to say कि मुझे कहीं से भी अब आपके अंदर डेस्परेशन नहीं दिखती। एंड I am sorry, आप में डेस्परेशन गेम की नहीं दिखती। आपको बुरा लग रहा था कि एक लड़की को लेकर के इतना क्लीन चिटेड आदमी ये बन रहा है, ये अप्रिशिएटेड नहीं था। munawar ने जो नाजिला के बारे में कहा, munawar ने अपनी और परेशानियों को यहां पे बढ़ाया है गाइस। आने वाले कुछ दिन आपको लगातार और munawar की फचीती होती हुई दिखेगी, अंदर नहीं तो बाहर दिखेगी, सोशल मीडिया पर दिखेगी, because उसने फिर एक बहुत गंदा स्टेटमेंट दे दिया। हो सकता है कि इस वीकेंड का वॉर पर दिखेगी, क्योंकि उसने बहुत गंदे स्टेटमेंट्स दे दिए हैं। ये बोलना कि वो लड़की भी टू टाइमिंग्स कर रही थी, चाहे वो कर रही थी या वो नहीं कर रही थी, Abhishek clap for you, Abhishek उसको रोक रहा था। अभिषेक ने मन्नारा को भी कहा कि तू अपनी रोटी मत सेक यहां पर, क्योंकि मन्नारा का तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा कि वो जाकर के क्या नाजिला को क्लियरिटी दिलाना चाह रही थी। एंड विक्की जी, हमने यहां पर हमेशा आपको बेनिफिट ऑफ डाउट देने की कोशिश की। एंड समर्थ, कल तक तुम जब अभिषेक का फायदा उठा उठाकर ये लाइनें बोल रहे थे ना बार बार, क्या ये लड़का ऐसा ही है, इसको कोई लड़की नहीं मिलेगी, ये खराब लड़का है, ये बेकार लड़का है, ये लड़कियों की बेइज्जतियां करता है, तू क्या कर रहा है भाई, तू क्या कर रहा है? जिस तरह से मुंह में शब्द डाल रहे हो ना विक्की भैया, आप munawar के मुंह में शब्द डाल डाल के उगलवा रहे हो, लोग आपके अंदर विनर पोटेंशियल देखने की कोशिश कर रहे हैं, यार हमको अच्छे लगते हो आप, मगर किसी और की बदनामी करके अपना इतना फायदा ढूंढने वाले लोग हो आप। क्या माहौल था आज के पूरे मोहल्ले का, ये बहुत ज्यादा देखने लायक था। पता है क्यों लोग कुछ फाइनलिस्ट बनने की तरफ आगे बढ़ रहे होते हैं? क्योंकि वो ऐसे होते हैं कि जो बनने लायक होते हैं। यहां पर अभिषेक को, only the guy Abhishek was a real, कि वो जो मुंह में आ रहा है वो कह तो रहा है, वो जहां पर munawar सही है, जहां पर munawar गलत लग रहा है वो बोल तो रहा है। क्या डिप्लोमेटिक आदमी हो विक्की भैया यार। कोने में बैठ के मोहल्ले में इसकी बेइज्जती, इस बारे में बात करेंगे, हमारी माताएं बहनें इसके साथ नहीं घूमेगी, क्या बाइकआउट कर रहे हो आप?
कभी बैठ के उसके साथ आप मोहल्ले में बोल रहे थे आज से 100-150 दिन पहले कि हम सबने ऐसे किया है अपने इस टाइम में और उस टाइम में। Okay, he is wrong, absolutely he is wrong, that's why he is guilty and he is सुनोइंग to front of you and the entire like pan India. सुन रहा है वो सबके सामने। मगर आपका क्या पर्सनल, तेरा क्या लेके भाग गया वो चिंटू? तू झंडा ले रहा है लड़कियों के प्रोटेक्शन के लिए, तो तू भी तो चल के दिखा रहा था ना आयशा की तरह। क्या यार, क्या लोग हो। देखो आयशा का यहां पर बहुत क्लियर है कि आयशा को अभी भी munawar से प्यार है, वो उससे शादी करना चाहती है, वो उससे प्यार करती है। और यहां पर देखो अंजलि का भी नाम आया आज, नाजिला का भी नाम आया आज, यहां पर शादी का प्रपोज देने किसी को गया वो भी नाम आया आज। लोग बैठे बैठे आसानी से जज कर रहे हैं कि नाजिला 7-8 अफेयर्स देख चुकी, उसके लिए यूज टू हो गया होगा, उसको लगा होगा ये करता होगा, इसी टाइप का आदमी होगा। अरे मोहब्बत नाम की भी कोई चिड़िया होती है क्या? तो वो नाजिला को भी हो गई होगी, munawar फंस गया होगा, आयशा को भी मोहब्बत होगी। ये भी तो कोई चीज होती है दुनिया में। एक लड़के को दो से प्यार होना हरामी मान लिया, कमीना, बेकार, सॉरी फॉर this हरामी वर्ड, कमीना मान लिया, मगर आप लोग क्या कर रहे हो इसके अंदर? और बिग बॉस क्या बेच रहे हो हमको? क्या बोल करके इस बार घर वाले बोलेंगे अलग, बिग बॉस का नया तड़का होगा, इस बार बिग बॉस भी खेलेंगे, बदल गए दिन बदल गए जज्बात। किसके? किसी तीसरे आदमी के, जो कहीं से बर्तन बेच के, बूट पॉलिश करके, इज्जत कमा के, नाम कमा के यहां पर आया था कि कुछ बन जाऊंगा कल, आपसे और बड़ा हो जाऊंगा, मदद मिलेगी जिंदगी में। आपने उसकी पीछे की लाइफ, आगे की लाइफ, क्योंकि उसने यहां पर नहीं जी वो लाइफ जो चाहते थे आप लाइफ, आपने उसकी ले ली लाइफ की। मैं इस शब्द को इस्तेमाल ही नहीं करना चाहता कि कितने लोगों ने डबल डेटिंग की होगी, नहीं की होगी, कितनों ने अफेयर्स किए होंगे, नहीं किए होंगे। आप सब पाक सफा साफ बेहतरीन सुंदर शानदार कैरेक्टर के मालिक सही, मगर किसी एक आदमी का ये जियो सिनेमा देखने का क्या मतलब है हमारा कि जिसपे उसकी धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। कम्युनल पंगे यहां चल सकते हैं, कास्टिज्म पंगे यहां चल सकते हैं, ऊंच नीच के पंगे चल सकते हैं। कोरिया से आदमी ला रहे हो, उसको इज्जत से रवाना कर रहे हो, अतिथि देवो भव बना करके, और अपनों की ले लो। खैर फीलिंग वेरी बैड। In fact मुझे तो ये भी लग रहा है कि यार who I am, like मैं कौन हूं जो मैं आकर यहां पर अपनी चीजों को रख रहा हूं आपके सामने।
It is really questionable to me too कि मैं आकर के किसी के बारे में सही या गलत चिट नहीं दे सकता ब्रो। इस पे तो मेरा स्टेटमेंट कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि कल मुझे आयशा डेस्परेट दिखाई गई थी, मुझे बेची गई थी ऐसी आयशा, मुझे मेकर्स के द्वारा बेची गई थी, मैं नहीं जानता था उसकी निजी जिंदगी को। मुझे दिखाया गया कि वो इस रास्ते से आई। मुझे सलमान सर ने कहा, जो अपने आप को जो है एक्चुअली अपने आप को व्हाट जो है सीनियर है, मैच्योर है, बड़े हैं, समझदार है, उन्होंने दुनिया हमसे ज्यादा देखी है, उन्होंने ये कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि तुम डेस्परेट हो, तो मैं भी माना। इस तरफ की अगर कहानी सुनते हैं तो munawar के आंसुओं को भूलने की जरूरत नहीं है, क्योंकि तकलीफ उसको भी हो रही है, क्योंकि ये टू टाइमिंग करके उसको मजा जितना आया होगा ना, उससे बहुत बड़ी वाली सजा उसको मिली है, क्योंकि आयशा इनडायरेक्टली डायरेक्टली सब कुछ बोल चुकी है। What he done with her. और munawar, तुम्हारा नेचर भी अलग ही है, हर किसी को अपने घर ले आते हो, किसी की बिंदी लगी भी मिल रही है, तेरे को भी ऐसा लगता है कि घर लाना है सबको, तो भाई तू खुद को भी दिखा दे एक बार, तेरे को सबके अंदर भाई ये क्या प्यार बराबर नहीं मिला क्या तुझे बचपन में? क्योंकि what should I say, like you are searching everywhere a love. और बाहर बैठ करके जितनी चीजें आप इसके बारे में अभी बोल रहे हो नाजिला के लिए, प्लीज अभिषेक सही कह रहा है, मत बोल, क्योंकि विकी आपसे बुलवा रहा है, कहीं ना कहीं मनारा भी आपको सही बोल रही है कि ये लोग अपनी रोटी सेक रहे हैं, क्योंकि मनारा को भी अपनी रोटी सेकनी है, पर उससे पहले अंकिता सेक देती है। यहां पर मजाक उड़ा करके कहा जा रहा है कि ये वो आदमी है जो आकर के और मेरी एक टांग नकली है, मेरा बाप गरीब था, पता नहीं क्या था, इन्होंने मेरा इलाज कराया, विक्की बैल रिक्की बैल। And Munawar, this is really समझ में आ रहा है आप इसको क्यों चुप करा रहे थे, बट प्लीज ब्रो, आज तूने जो एक्सेप्ट किया है, जो तू रोया है, जो तूने एक उपवास किया है, तुझे उससे समझ में आना चाहिए कि तेरे को नाजिला भी डरा रही है, तेरे को ये भी डरा रही है, तेरे को वो भी डरा रही है। मैं समझ रहा हूं ब्रो, मगर you need to wake up from your dreams. आपको उठना पड़ेगा और समझना पड़ेगा कि इस तरह से आपकी धज्जियां कभी भी उड़ाई जा सकती हैं। आप एक पब्लिक फिगर हैं, हालात नहीं थे, जज्बात नहीं थे, छोड़ देता सीजन को यार, नहीं आता ना। एक ट्रॉफी पीछे दीवार पर लग जाएगी, लेकिन लोगों के जहन में आपका करेक्टर पूरी जिंदगी रहेगा। जो यहां पर धज्जियां उड़ाई गई है उसकी कितने लोगों से सॉरी बोलोगे? कौन कौन आपकी सॉरी एक्सेप्ट करेगा और कौन नहीं करेगा? बिग बॉस ने बेच दिया आपको। आप क्या कितनी डिमांड करके आओगे, क्या आपने मांगा होगा, वो सब गया।
There was only one guy, Abhishek, seriously bro, hats off to you. बंदा है भाई, इसने अपनी रोटी सेकने की कोशिश नहीं की। यहां पर सारे घर वाले ऐसे कान लगा लगा के जाना चाह रहे हैं, कूद कूद के जाना चाह रहे हैं, क्या चल रहा है देखते हैं, क्या चलता है देखते हैं। Manu ji, it's very clear that Munna is also playing with all these dumb ones. BB13 से channel has been playing personal life of contestant in future. कौन आएगा इस बीबी में? If Ayesha is wrong, Munna is wrong too. Yeah, they both of are, they both of. कौन सा ये वाला इश्क होता है बोई जी? ये कौन सा इश्क होता है जिस इश्क के अंदर लोग एक बार अगर इश्क हासिल नहीं हुआ तो उसकी नुमाइश करते हैं? जिस इश्क के बारे में मैंने सुना है उस इश्क में तो पूरी जिंदगी नाम लेकर के चले जाते हैं, और उन्हें तभी लोग आज तक भी पूछते हैं और बताते हैं कि वो इश्क थे। And in fact Laila, Majnu, Shiri, Faraz, Romeo, Juliet, Heer, Ranjha, इनमें से एक भी सक्सेस स्टोरी नहीं है, एक भी सक्सेस स्टोरी नहीं है। लेकिन ये सारी की सारी स्टोरीज को हम गोल्डन बुक्स की तरह देखते, सुनते, पढ़ते हैं और सीखते हैं। इनका भी प्यार मुकम्मल नहीं हुआ था, लेकिन इनके प्यार के अंदर सिर्फ चाहने की जिद नहीं थी कि मिला तो मिला, नहीं तो उखाड़ साले को, फेंक साले को, कर दे इसकी इज्जत के छीछड़े। ये नया दौर है, नया जमाना है, इज्जत के लिए हमें दूर तक आना है, मिले तो ठीक, नहीं मिले तो उसकी धज्जियां उड़ाना है। हम इश्क की भी नुमाइश को करने से अब नहीं चूकते हैं। पता नहीं हम अपने आप को सही साबित करने के लिए क्या क्या कर गुजरते हैं, क्या क्या कर गुजरते हैं। एंड इनफैक्ट हो सकता है मैं भी किसी ऐसी बात पे डिबेट में भी फंस जाऊं और खुद को सही प्रूव करना चाहता हूं, और करने के चक्कर में मैं भी फंस जाऊं, मैं अपने पॉइंट को सही करने की कोशिश करूं। So once all, I just want to mention this, Munawar is guilty and he is feeling guilty, and that's all upon you guys. If you want to leave him or leave him, that's upon you, because वो गलत है, उससे गलती हुई है। आयशा ने भी आज अपने हिस्से का जो कहना था वो कह दिया, और बिल्कुल सही बात है कि मुनव्वर सलमान सर के एक वर्ड कहने पर या स्टेटमेंट्स बताने पर आपने इस लड़की को इमीडिएटली जो इग्नोर किया वो क्वेश्चनेबल करता है आपको। और अभी भी आप अगर कम बोलोगे, कम समझाओगे, कम बताओगे तो क्वेश्चनेबल होते हो आप। लोग पॉइंट ऑफ करेंगे आपके ऊपर, क्योंकि आप अपने इमोशंस को लॉजिक्स के साथ में परस्यू नहीं कर रहे और लोग कर रहे हैं। भूखे रहने से आजादी पहले मिलती थी, इस दौर में नहीं। You should speak about your things और your truth. आपको अपना साइड सुनाना पड़ेगा, बोलना पड़ेगा, बताना पड़ेगा। लोग तो ऐसे ही झुंड बना करके अपने घरों में टीवी भी देख रहे थे आज। जिन चार लोगों के सामने आप बात नहीं करना चाहते थे ना, वैसे शायद 40 मिलियन लोग अपने घरों में बैठ के टीवी पर भी यही देख रहे थे। You have to be speak out. सही कह रही थी मन्नारा, आपको 20 दिन और हैं, किसकी परवाह कर रहे हो? बोलो, कहो, निकालो जज्बात और बढ़ो आगे। Not defending the Munawar, वो गलत है तो मत भेजो इसको, फिर मत बेचो इसको, फिर निकाल फेंको फिर यार, फिर क्यों बीबी में लाए? फाइनली शो कैसा रह गया है। सिमरनजीत, मैं आपको एक बहुत क्लियरली बात बताऊं, दुकानदार अपना माल बेच रहा है और हम सब लोग खरीदार इसको देख रहे हैं। नुमाइश में सिर्फ इंसानियत और इंसान लगे हुए हैं। फर्क सिर्फ इतना सा है कि उसके बावजूद भी कि कुछ जमीर लोग, कुछ कम जमीर लोग इस सौदे को बेच रहे हैं। और सॉरी, उस लाइन में खड़े हुए आप और मैं दोनों इसको खरीद रहे हैं। ये लाशनुमा इंसान जो हमारे सामने था ना आज, उसको हम खरीद रहे हैं। And not giving a clean chit to Munawar, I must say, क्योंकि यहां पर कोई भी बिना दिमाग लगाने वाला आदमी या किसी और को चाहने वाला आदमी अचानक से उसको पसंद आने वाली अंकिता, munawar, मन्नारा या अभिषेक एक सेकंड में बिना सोचे हुए कमेंट करके लिखेगा तू उसकी पीआर है, तू उसका पक्ष ले रहा है, तुमको मन्नारा पसंद है, अभिषेक पसंद है। Hold your breath bro, hold your breath, because it is more than a reality show. It's about a real fucking people's life. We have to think twice on that, कि should we are capable or we are able to talk on that. We have a right to talk on that because it is no more reality. It is a fucking brutal images of Bigg Boss season 17 contestants. Manu भाई, स्क्रीनशॉट कौन लेता है लव में और फिर लाइव में और फिर ब्लैकमेल करता है? वाह क्या लव है। मोहम्मद साहब, आजकल का इश्क ऐसा ही है साहब, आप भी जिनसे मोहब्बत करते हैं एक बार उनका भी फोन चेक कर लीजिएगा। अब इश्क को लंबी उम्र देने के लिए, पहले इश्क को लंबी उम्र देने के लिए दुआएं की जाती थी, कलमे पढ़े जाते थे, मंदिर और मस्जिदों के चक्कर काटे जाते थे, उपवास किए जाते थे, 16 सोमवार किए जाते थे। आजकल इस इश्क को कामयाब रखने के लिए, आजकल इस इश्क को जिंदा रखने के लिए, चाहे भले उसकी रूह बदबू मार रही हो, मगर उस इश्क को लगातार रखने के लिए स्क्रीनशॉट्स और चैट्स रखी जाती हैं। ये इश्क बदल चुका है, ये 2021 का इश्क है। इसके अंदर सबूत इकट्ठा किए जाते हैं, सोशल साइट्स के सबूत, वो दुपट्टा या उसकी खुशबू या उसके बाल या उसका सिराना या उसका मेरे घर में आना जाना, नहीं, अब स्क्रीनशॉट्स का जमाना है। यहां पर इश्क को खरीदा और बेचा जाता है, तोला जाता है, परखा जाता है। What should I say about this? Abhishek हर जगह स्टैंड लेता, सही गलत पे विनर फेस है मेरे लिए। मुन्ना लव नहीं, ऐसी लाइफ पार्टनर सर्च कर रहा है, उसको बेटे को साथ दे। अवधि डेफिनेटली मैं आने वाला था इस बात पर कि munawar faruqui की परेशानियां अब शायद कुछ और है। हालांकि उसने अपनी बीवी के साथ गलत किया, एक्स के साथ गलत किया, अंजला के साथ गलत किया, अंजलि के साथ गलत किया, नाजिला के साथ गलत किया। मैं तो अंजलि को भी यहाँ पर विक्टिम ही करार दे देता हूँ, भाई मुझे कोई दिक्कत नहीं, नाजिला को भी देता हूँ, आयशा को भी देता हूँ। पर मैं एक चीज कहना चाहता हूँ कि अब वो शायद अगर घर लौटना चाहता है तो क्या आप अलाउ करेंगे munawar घर आए? क्या आप करेंगे अलाउ? अगर आप करेंगे तो हाँ लिखिए, अगर आप नहीं कहेंगे तो ना लिखिए, क्योंकि अब वो घर लौटना चाहता है। की है उसने गलतियां, उसकी सजा उसको सबके सामने उसको ये जलालत भुगतनी पड़ रही है, सहनी पड़ रही है। अब वो घर आना चाहता है। आप आने देना चाहते हैं तो प्लीज आने दीजिए, क्योंकि बिग बॉस ने अपने हिस्से का कमा लिया। शायद सबसे ज्यादा टीआरपी वाला सीजन भी कई लोग बोलते हैं इसको, तो बिग बॉस ने अपने हिस्से का कमा लिया। अगर आप चाहते हैं कि munawar घर वापस आए अपने, तो फिर आप हाँ लिखिए, मैं इस हाँ को अपने स्टोरी के ऊपर अपलोड कर दूंगा। गाइस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हाँ लिख दीजिए आप, अगर आप करते हैं मोहब्बत, अगर आप देना चाहते हैं उसको सॉरी, हाँ माफी दी लिखिए, माफी दी लिखिए, चाहे आप पर लिखिए, कहिए आप अगर आपको लगता है तो, क्योंकि वो अपने बच्चे के लिए अब एक मां ढूंढ रहा है। अगर आ जाएगी बीवी घर में तो शायद सही हो जाए। मैं तो कह रहा हूं उसने अपनी बीवी के साथ भी अच्छा नहीं बर्ताव किया होगा यार, वो कर रहा होगा नाजिला से उस समय डेट, मैं मानता हूं वो गलत होगा, लेकिन आप एक इंसान को चाहते हैं जिंदा रह जाए, अपनी रूह के साथ रह जाए, क्योंकि मर रही है उसकी वो भी। तो अगर आप चाहते हैं तो आप लिख दीजिए हाँ। And I just want to clap Abhishek, I love you bro.
You are commendable. Ankita ji, आप मुझे 99.99% अच्छी लगी, पर कई जगह पर आप थोड़ा सा लैक कर देती हैं शायद। I am sorry but I am getting confused about few things of yours के like for it is for content और it is for what. Maybe मैं इतना मैच्योर या इतना समझदार नहीं हूं, आप मुझे माफ कीजिएगा, मगर आप कहीं पर थोड़ा सा लैक कर जाती है, otherwise you was also commendable. And बाकी के सारे लोग, मैं तुम लोगों को इतना सही कहना चाहता हूं कि अगर चुल्लू हो ना, चुल्लू भर पानी, तो उसे क्या काम में लेते हैं वो लीजिए आप बाकी के लोग, प्लीज लीजिए। मैं अंदर के कंटेस्टेंट्स को कह रहा हूं। Do like the video, subscribe the channel, दे दो कमेंट्स दे, मैं आपके कमेंट लेता हूं गाइस, तेरे फोन से ले लेना आगे के ना, है ना, <clears throat> इसमें प्रोमो भी दे देना ले। वेरी सॉरी फॉर <clears throat> आया था अभी कमेंट, तूने लिया नहीं एक, मैं पढ़ लेता हूं इस कमेंट को। Character assassination show, don't join BB celebs, Simranjeet Singh. Absolutely, I can feel that pain of Ayesha. 2.5 साल से खुद की गलती खुद रही हूं कि मैं कहां गलत थी। एपिसोड में अब तक रो ही रही हूं, सारा घाव हरे हो गए। Rupali ji, you are talking about yourself Rupali, please बताइए रूपाली, तो उसके बाद बात करते हैं इस बारे में। Very sorry for Munna, Abhishek Mannara today. मैं आपको गाइस एक बात बताऊंगा इस कमेंट को पढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज कहना चाहता हूं, अगर एक्चुअली हम लोगों को है ना इसके ऊपर बात करनी चाहिए, हम सबकी जिंदगियों पर, आपकी जिंदगी, मेरी जिंदगी, हम सबकी जिंदगियों पर अगर कभी भी कोई डिच हुई है, किसी लड़के ने गलत किया है, किसी ने दिल दुखाया है, लड़की ने दुखाया है, लड़की ने डबल डेट्स किए, लड़के ने धोखा दिया, किसी ने भी अगर किसी को भी धोखे वोखे और कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स हैं, ऐसी कोई थ्योरीज हैं आपकी जिंदगी में, कुछ उल्टा सीधा गड़बड़ कभी किसी ने भी किया है ना, गाइस मेरी मेल है मैं मनु हूं @gmail.com। अपन एक शो स्टार्ट करते हैं जहां पर आप चाहे शक्ल दिखाना चाहें, आप शक्ल नहीं दिखाना चाहें, आप सिर्फ एक मैसेज दीजिए लोगों को जिससे बाकी के लोग शायद ठीक हो पाए, उस गलतियों से बच पाए जो गलतियां आप लोगों के साथ हुई हैं, आपने इनडायरेक्टली सही है। अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा गलत हो रहा है प्लीज आप मेल कीजिए, हम लोग बात करेंगे, हम चाहे ऑडियो पे करेंगे, आपकी आइडेंटिटी को छुपा के रखेंगे, चाहे दिखाएंगे अगर आप सामने आना चाहते हैं तो। और हम पॉडकास्ट करके लोगों तक पहुंचाते हैं मैसेज कि कितने अलग अलग तरीके से बेवकूफ कोई किसी को बना सकता है या टॉर्चर कर सकता है। Guys do support me on that, हम लोग करते हैं इस बारे में बात।
चाहिए ही था ना आप लोगों को भी कोई शो कि मैं लेकर के आऊं या कुछ करूं, हम इसी के ऊपर काम करेंगे। मैं मनु हूं @gmail.com, MAIN, मैं MANU Manu HOON हूं @gmail.com पर आप अपनी कहानी चाहे शॉर्ट में, चाहे ब्रीफ में, चाहे कॉन्टैक्ट नंबर मेल कीजिए हमको। अगर कोई भी ऐसी चीज, अगर बिजनेस में अचीव किया या फेलियर बने, दोस्त ने डिच किया, किसी भी तरीके से अगर कोई कहानी किसी को कुछ दिखा सकती है तो प्लीज बताइए, प्लीज बताइए। Worst episode in history of BB. Thank God I was not born in the era where love was not show off. For Instagram, I used to be pure, not like nowadays. यार राधिका, they people feel, मतलब ऐसा महसूस करवाया इन लोगों ने। Radhika ji, Ankita, Ayesha, Samarth and Ankita like मोहल्ले की आंटीज जिनको हर बात में घुसना है। आज अभिषेक रेस्पेक्ट ले गया। मनु भाई, who is your favourite contestant? Manjeet Saini. ये थोड़ा मुश्किल है आज बता पाना। मदरिस्ता फॉरएवर। मनु भाई क्या अच्छा इंसान हो आप। Feeling empathetic towards a person who is down shows your humanity. You earned my respect. Love you. Thank you. Thank you brother. मैंने तो मेरी फीलिंग्स और इमोशंस को रखा। आपको लग रहा होगा एक आदमी रिव्यूअर तो इस तरह से बात नहीं करता है जैसे मैं कर रहा था, जितना मैं अंदर घुस चुका था चीजों के। तो ऑफ कोर्स मैं कोई रिव्यूअर की तरह तो बोल नहीं रहा था, मेरे रियल इमोशंस थे, इसकी वजह से मैं गलत भी हो सकता हूँ। आपने किरदार पर डालकर पर्दा फाश कर रहे हैं, जमाना खराब है। अपने किरदार पर डालकर पर्दा फाश कर रहे हैं, जमाना खराब है। अल्ताफ, या अल्ताफ बिल्कुल जमाना बहुत खराब है। munawar को विक्टिम मत बनाओ। आयशा एंड उन लड़कियों ने सफर किया है जिनके साथ धोखा हुआ है। munawar ने अपनी वाइफ को टॉर्चर किया एंड चीट किया। For Nazila this is pure karma. मैं आयशा की जगह अपनी बहन को रख के देखूं तो गूज बम्प्स आते हैं। अक्षत, अक्षत डेफिनेटली। और अगर मेरी पूरी कहानी में अगर आपको ऐसा लगा कि मैं उसको विक्टिम बनाने की कोशिश कर रहा हूं तो बाय मदर श्योर मैं ऐसा नहीं कर रहा। कोर्ट में नहीं है वो अक्षत साहब, वो कोर्ट में नहीं है, वो बरी तो होगा वहां से 20 दिन बाद। और इसकी कोई सुनवाई आप और मैं करने वाले भी नहीं है, हम कुछ हैं भी नहीं इस चीज में। मैं ये सिर्फ चीज इसलिए कह रहा था because हो गया है, उससे देख लिया है हमने। हम आयशा के लिए भी कह रहे हैं कि she was absolutely right, Munawar ने गलत किया है उसके साथ। अब घर आए, शांति हो, पीस हो। मैं मन्नारा को भी कह रहा हूं जो क्लियरिटी वाली बात बोल रही थी, मैंने एक बार भी नहीं कहा कि यहाँ पर munawar किससे पाप धुल जाते हैं। और अगर आपको मैं समझा नहीं पाया तो I am seriously sorry to you.
Sharmistha Mukherjee, thank you for the super chat Sharmistha. आज फिर से बोल रहा हूं, Bigg Boss is not about कौन जीतेगा, it's about Munawar कैसा हारेगा। सैयद, सैयद बिल्कुल बिग बॉस का भी यही एजेंडा है, मुझे भी दिख रहा है। Manu sir 10 super chat पढ़ना प्लीज, 10th super chat पढ़ना प्लीज, ब्रेन हेड फैमिली। अरे डेफिनेटली पढ़ूंगा भाई, मैं डेफिनेटली पढ़ूंगा, बस अब मैं पढ़ने लगा हूं मेरी जान, सॉरी। आयशा लालवानी, तमाशा बना के बना रहे हैं, गलती है, but this people are sick, these people are sick. यार डेफिनेटली मैं समझ सकता हूँ आयशा जी, आप आयशा बोल रहा हूँ, सॉरी सॉरी, अनीशा, अनीशा सॉरी। हाँ मतलब शायद किसी को ये बुरा शब्द ना लग रहा हो, छोटी है यार बेचारी, 21 साल की तो लड़की है, कितनी अक्कल होती है 21 साल की लड़की में। Shilpa UKGB, loving your daily vlogs भाई, thank you. क्रफ्तानजी ऑनलाइन, बहुत ज्यादा छोटे छोटे लेटर्स चले जाते हैं भैया, कई बार तो घुस के पढ़ना पड़ता है चीजों को। Thank you for the super chat. Ram Ram भाई, सॉरी कल किसी बात से बुरा लग गया हो तो लाइव फीड एकदम से बंद हो गई और आप भी चले गए एकदम, सॉरी प्लीज भाई, कोई गलती हुई हो तो I am sorry. Ashish Bajaj, नहीं कोई गलती वलती नहीं हुई थी, मुझे नहीं पता, शायद उसकी बैटरी का कुछ था रीजन, और आपने कुछ ऐसा अगर कहा हो तो आप भी नेक्स्ट टाइम ध्यान रख लेना, आप कुछ ऐसा नहीं बोलो, पर था ऐसा कुछ भी नहीं मेरे भाई, था तो यही। वैसे आप प्रोटोकॉल वाले डॉक्टर है, बहुत समझदार आदमी है। बीबी this year गंदी दीवार पर गंदों की बस्ती खाने को मिलती है, लाश वहां सस्ती। Munawar is wrong, but जो जिसके साथ जो हो रहा है वो भी गलत है। एग्जैक्टली आशुतोष, गंदी दीवार पर गिद्धों की बस्ती, गंदी दीवार पर गिद्धों की बस्ती, खाने को मिलती है लाश यहां सस्ती। क्या बात है Ashutosh. Very sorry for Munna, Abhishek Mannara today good souls, Ayesha cheap, Bigg Boss optimistic opportunist, sorry opportunist as playing with somebody's life, Isha Samarth Vicky बेकार। अनु मैं आपकी इस बात से यहाँ पर आयशा के लिए एग्री नहीं करता कि आपने जो आयशा को गलत बोला, क्योंकि आयशा ने क्या गलत किया मुझे जानना है। आयशा ने आज अपनी बात बोल दी, क्योंकि अब तो प्यार को इस तरह से ही किया जाता है भाई।
वो भी कह रही है सलमान सर के लिए बदल क्यों गया था, तो गलती तो उसने भी की ना, वो बदल क्यों गया था। भाई love you from Kerala, I heard you saying why is Munna behind love, शायद he didn't get mother's love, I feel so. Bigg Boss personal season, this generation of love, screenshot and blackmail, प्यार से डर है। राहुल रंजन, राहुल रंजन, मैं भी ये मम्मी वाली बात ही सामने लेकर के आ रहा था कि शायद उसको प्यार नहीं मिला हो और इस वजह से वो ऐसा कर रहा हो। साथ ही साथ मैंने इसमें ये भी एड ऑन किया था कि अब वो इतना रो रहा है, परेशान हो रहा है, हाथ जोड़ रहा है सबसे, तो माफी मांगने के लिए मैंने लोगों को कहा था। munawar रवि, मैं आपके कमेंट को समझता हूं और आपकी फीलिंग को भी समझता हूं। आप मान लो उसका भी कर्मा उसको मिल रहा है। Shame on Bigg Boss, just to make Abhishek winner, they are insulting and defaming Munawar, worst episode. Shahida, Shahida कहां से है आप? ये कहां का करेंसी था? Thank you for the super chat. Pranav sir, Munawar wrong but such thing could have been sorted personal level. Ayesha came for fame, Bigg Boss is not the right place for such sort some issues. Pranav, Pranav definitely आप बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं मेरे भाई, ये कोई जगह नहीं थी कि जहां पर ऐसी चीजों को सॉर्ट करना चाहिए। तो है तो नेम फेम के लिए, लेकिन अब जिस तरह से वो कह रही हैं उसे आप चाहें तो बेनिफिट ऑफ डाउट दे सकते हैं। मनु, आज आपके रिव्यू से लगा जैसे हमारा दिल की बात को आपने वर्ड्स में दे दिया। आयशा के according Nazila is good friend, पर नाजिला ने उसके अगेंस्ट पोस्ट डालती है। So confusing, feeling bad for Munawar and Ayesha. Amita, या Amita, she is still in love, let me tell you, अभी भी वो प्यार में है, वो प्यार करती है उससे, उसको वो इंसान चाहिए। ताली हमेशा एक हाथ से नहीं बजती, जब तक क्लियर नहीं तो होता हम कुछ नहीं कर सकते। यूपी 37, यूपी 37 आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, पर अपॉर्चुनिटी पता है कैसी चीज होती है कि लड़के लड़कियों को लगता है ग्रैब कर लो, शायद आज जो मिल रहा है वो कल ना मिले, कल मिले ना मिले। गलती तो आयशा की थी, आयशा ने बहुत गंदे गंदे वर्ड्स बोले यार। हीर रांझा और रोमियो जूलियट में किसी ने भी एक दूसरे को यूज नहीं किया था, सर्कमस्टांसेस की वजह से अलग हुए थे। Only people had been used can relate to Ayesha. Anshul, समझ गया अंशुल, वेरी गुड अंशुल, बड़ी गहराई से जवाब दिया आपने अंशुल। मनु, मुन्ना ने अपनी लाइफ में क्या किया क्या नहीं किया उसका पर्सनल मैटर है, वो इस पूरी दुनिया को जवाब देने को बंधा हुआ नहीं है। He should only answerable to Allah. Ayesha ने एनटीवी पर, नेशनल टीवी पर ये करके गलत किया, उसे शर्म आनी चाहिए। सानिया, सानिया डेफिनेटली उसने गलत तो किया, इसमें कोई दो राय नहीं है। हमने उसका दर्द सुनने के बाद में ये कहा है कि उसके साथ गलत हुआ। गलत तो उसने 5333% किया, क्योंकि जिस दिन था मौका सलमान सर के सामने बोल देती। भाई एक बात बोलूं, इस सीजन में सब बोलते हैं हमारे रहा एक कहावत है, बिठा दो फटेगा तो गू ही निकलेगा। क्या मतलब? एक कहावत है, बिठा दो फटेगा तो गू ही निकलेगा। एक भी प्लेयर ऐसा नहीं है जिसकी रियलिटी अच्छे से दिखी हो, घटिया लेवल का गेम खेलते हैं। आशीष बजाज, आशीष बजाज, हाँ प्लेयर्स तो ऐसे ही थे सारे। Abhishek wins only today sir, brain head family. तू नाम चेंज कर देना भाई चैनल का, क्या है तेरे चैनल पे, करता क्या है तू? रियलिटी चेक बाहर दो, घर के अंदर एक दूसरे के ऐसे दिखाओ, it's wrong, not worth it. Manu you are love. Shruti, Shruti accept, 100% agree with you. आज के शो के बाद एक गाना याद प्लीज, याद से प्लीज सुनिएगा, ये दुनिया ये महफिल, ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है, फॉर फ्रॉम the movie प्यासा। अरे मुझे वानी जी ये पूरा गाना याद है, ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है, क्या है। सोनाली, इसके बाद कॉपीराइट आ जाएगा। सोनाली, ये मनारा का क्या सीन है सर, उसको क्यों पड़ी है कि आयशा बोले मैं नहीं पसंद करती ताकि मन्नारा अपना चला सके मुन्ना के साथ, सबको अगेंस्ट करके अकेले मैं ऑप्शन रहना चाहती है, अगली हांडा घटिया हांडा। सोनाली, सोनाली देखो अगली और घटिया तो मैं नहीं बोलता, पर मैं आपको एक चीज बताऊं कि ये वाली बात आपने नोटिस बहुत अच्छे से की कि वो चाहती यही है, तभी तो अंकिता भी आयशा के पास जा रही है, तो उसको लगता है कि मेरा कंटेंट खराब हो रहा है, वो बार बार लड़ती है। गाइस वीडियो को लाइक करेंगे please, do like the video. अब तक 30,000 लोग लाइव पर हो और 7,500 लोगों ने लाइव किया है, तो लाइक तो कर सकते हैं, वीडियो को नहीं कर सकते हैं आप लोग, there is no problem, तो प्लीज कीजिए। भाई मैं इतना फ्रस्ट्रेट हो गया हूं कि मुझे ड्रिंक करना पड़ा, बहाना ढूंढ रहा है तू, ड्रिंक करना पड़ा बिग बॉस देखने के बाद। आज ये लास्ट टाइम था मैंने बिग बॉस देखा, I love you. क्या हाल है भाई? आयुष्मान ठाकुर। अबे बहाना मत बनाओ दारू पीने का आयुष्मान साहब, तुम इतनी भी दिल पे मत ले भाई, तेरी कौन सी इंस्टॉलमेंट कट रही थी यहाँ पर, गलत बात, दारू नहीं पिएगा, छोड़ अभी का अभी। आयुष्मान दारू छोड़ो। चलो गाइस नीचे लिखो कमेंट में, आयुष्मान दारू छोड़ो, आयुष्मान दारू छोड़ो। छेड़ो इस आदमी को, जितना छेड़ सकते हो उतना छेड़ो इसको।
मनु मैंने सच लिखा और आपने जोर से पढ़ा नहीं, क्यों? आपको भी सच बोलने में दिक्कत है क्या? रवि देखो, मैं ऐसी किसी चीज को नहीं पढ़ना चाहता जिसके अंदर किसी भी तरह की इस शोज के अलावा कोई बदबू आए कि munawar ने अपनी जिंदगी में क्या किया, अच्छा किया, बुरा किया, गलत बोला, सही बोला। वो जुडिशरी का पार्ट था और उसको उस चीज की सजा भी मिल रही है मेरे भाई, मिली है, वो जेल तक रह करके आया है। अब इसके बाद में अपन क्या चाहते हैं उससे बताओ? रो रहा है ना। मनु भाई please congratulate Manbir Sandhu, he is blessed with baby boy today. बहुत बहुत मुबारक मनबीर संधू पाजी। अरे मनबीर तुम इतने दिन से गायब थे, चेतन ठीक है मैं बोलता हूं, मनबीर तुम इतने दिन से गायब थे, तुम इसीलिए गायब थे, तुम कोरोना वोरोना के बहाने बना रहे थे, हकीकत में कोई और चीज थी। तू स्क्रीनशॉट ले रहा है ना? नहीं ले रहा है तो फिर यार ये क्या तू भूल जाता है बीच में चीजों को यार, काम को तो काम की तरह कर ले। क्या पढ़ रहा हूं मैं, नहीं पढ़ पा रहा ना। हाँ भाई तूने मेरे साथ गलत किया भाई, ये ऐसा क्यों किया तूने? मनु मुन्ना ने अपनी लाइफ में क्या किया? अच्छा ये तो पढ़ लिया था हमने कमेंट। अच्छा ये वापस आ गया क्या? आज के शो इसको कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं। आयशा ने कैसे गलत किया? अगर वो ये सब बाहर कहती तो उस पर कोई ट्रस्ट नहीं करता। आज munawar के सामने बोला है, लोग उसे गलत कह रहे हैं, इसमें munawar का फॉल्ट है सर, not Ayesha, please ये समझो। And Abhishek is real winner. Akshat बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, उसने सामने बोला और munawar जवाब नहीं दे पाया। munawar गलत है, मगर उसको इस प्लेटफॉर्म पे मतलब नुमाइश क्यों करनी थी अपने इश्क की इस तरीके से, अगर वो प्यार करती है तो। That's all my point. लेकिन आजकल की दुनिया ऐसी है, कल को वो मानता नहीं तो। शुभम गुप्ता आपका कमेंट पढ़ नहीं रहा हूं मैं, है ना। ईश्वरों के एग्जाम्पल मत दो, वो ज्यादा बड़े हैं हमसे, उनके एग्जाम्पल्स हम यहाँ पे नहीं सेट करें प्लीज गाइस। एक बात बताओ, जब कोर्ट टास्क हुआ था तब सारा मौका आयशा को भी पूरा मिला था, उसी फजीयत पूरी की थी, उसने फजीयत पूरी की थी, तब भी तभी सब बोल देते पर महान बनो, तब सब बोल देते। सिमरनजीत मैं आपको बताऊं उसने उस दिन क्यों नहीं बोला, उसको फिर भी उम्मीद थी कि शायद ये प्यार बरकरार रह सकता है, अब उसका निकल गया कि नहीं रह सकता। Thank you for super chat Ashu ji. Darshana Thakare, do you read my previous comment? You didn't read it. Darshana ji पढ़ूंगा अभी, रुक जाओ आप दर्शना जी, अब इतना जल्दी वो मत करो, अभी थोड़ी देर में आपका नंबर लगेगा, डेफिनेटली आपका कमेंट पढ़ूंगा। लेकिन मैं आपको एक बात बताता हूँ दर्शना जी, आपको समझनी पड़ेगी कि यहाँ पर हाईलाइट जो सुपर चैट होती है ना, उसके ऊपर ज्यादा पढ़ पा रहे होते हैं। तो आप जो ये 200 रुपए के अंदर वाली सुपर चैट होती है ना, मतलब जैसे कि 180, 190, ये वाली सुपर चैट बाहर नहीं आ पाती है, तो आप थोड़ा सा उस पर ध्यान दीजिएगा प्लीज। मतलब आप 200 का फिगर कीजिए, 100 का कीजिए, या 3 का, 4 का, 5 का, तो वो दिखता है, वरना ये 179 वाला चला जाता है बाकी।
जिसे प्यार होता है वो प्राउडली इतनी गंदी बातें इतने ओपनली नहीं बोलता, और सबका अटेंशन मिल रहा है उससे। आयशा ने दिमाग का 1% यूज नहीं किया और बोलती गई। बिल्कुल सोहेल साहब, और साथ ही साथ उसको इस चीज का भी आइडिया नहीं हो रहा था कि मैं ये सब कुछ जो कर रही हूँ उसके बाद क्या वो मुझे मेरा इश्क मिलेगा जिसे मैं चाहती हूँ, ये भी उसने गलती कर दी। बिग बॉस का स्क्रिप्ट एंड कंटेस्टेंट का मिसमैच मुन्ना पर बंदी भारी पड़ गया, बस बात इतनी सी है। Willy health care, Willy health care please इसको थोड़ा डिटेल में बताओगे तो समझ में आएगा। ये कैसा प्यार है सर, हमको किसी से प्यार नहीं मिल पाया तो आप उसकी इमेज की धज्जियां उड़ाने तक रेडी हो जाएंगे, इससे सुकून मिलता है क्या? वाह धीरज, धीरज एब्सोल्युटली भाई, अब मैं प्यार पे ज्यादा निबंध लिखूं भी तो कैसे लिखूं, बात तो गलत है। आयशा गर्ल होके रो रो कर बोल रही है तो वो कैसे राइट, मुन्ना रॉन्ग। आयशा ने बदला लिया, पूरा पूरा बदला लिया, उसको लगा वो निकलने वाली है इसलिए उसने सानिया बदला लिया, उसको लगा मैं निकल जाऊंगी इसलिए बदला लेती हूँ। She is not good person, बिल्कुल भी नहीं है वो। अच्छी होती तो मुन्ना के ऐसे जलील नहीं करती, वो बाहर ही सॉल्व करती। मैं आपकी बात से बिल्कुल डिनाई नहीं करता यहाँ पर जो आप कह रही हैं सानिया जी, लेकिन आप समझोगे उसको लग रहा है मेरी सलमान ने इंसल्ट कर दी, इसने कर दी, उसने कर दी, बाहर जाके दुनिया भी करेगी, तो उसने अपना मन हल्का कर दिया, जो कि गलत तो था, पर पेन तो उसका भी कहीं ना कहीं रियल है कि चाहे munawar ने कंफ्यूजन में उसका इस्तेमाल कर लिया या उसके इस्तेमाल तो वैसे कोई नहीं करता, दो लोग दोनों मिले हुए होते हैं तभी कोई चीज होती है, लेकिन बात सिर्फ ये आती है कि munawar अब यहां पर फंस गया क्योंकि उसने सामने से क्लेम कर दिया, munawar तो उसका नाम ही नहीं ले रहा था। Mannara is a hypocrite. She is saying Aisha is defaming Munawar and saying Aisha to get a clarity that he is not interested in her, but she did same thing. But she did accept same thing when he broke friendship. She is insulting him, then hugging him according to her mood. Garima, Garima देखो ये वाली बात तो आपने गरिमा के साथ बिल्कुल बोली और आपने बिल्कुल ठीक भी बोली, लेकिन अभी munawar की स्थिति ऐसी है कि उसके कान में आके कोई भी कुछ कह करके जाओ, कहते हैं ना जब टाइम खराब होता है तो गधे के ऊपर बैठे हुए को भी कुत्ता वुत्ता ये वो कर जाता है, उसकी वो स्थिति है, तो अभी वो कुछ भी झेलेगा। आप बिल्कुल ठीक बोल रही हैं। जो भी हो जाए always with forever with Munawar Faruqui, जीतेगा तो munawar ही, कोई भी कितना भी डिफेम करने की कोशिश करे, millions are with Munawar. Pranav या Pranav, show your love to Munawar if you like Munawar, Munawar को दिखाएं, अभिषेक, विकी, जिसको चाहते हैं उसको दिखाएं। भाई बीबी खेल गया वो बंदा, बार बार बोल रहा था मेरे को टीम से बात करनी है, because He no जाने न जाने उससे कुछ गलत ना हो जाए, और वही हुआ नाजिला वाले केस में। Arshiyan Mohammad agree with you, मानता हूं आपकी बात को, हो गया उससे वो गलत, उसने कर दी वो गलती। भैया 12 सुपर चैट नहीं पढ़ी आपने, ब्रेन एंड हेड। अरे भाई मैं पढ़ ही रहा हूं, बस मैं सुपर चैट्स की तरफ ही हूं, इसके बाद मैं सुपर चैट्स ही पढ़ने लगा हूं, आपकी पढ़ ही रहा हूं मेरे भाई, डांट मत मुझे तू। आयशा आने से पहले दिन में ही मुन्ना ने माफी मांग ली थी, अब और कितनी बार माफी मांगे वो, जान ले लो उसकी। हर बार एक ही बात बोल के धोखा दिया धोखा दिया धोखा दिया, और कितनी बार माफी मांगे। Stay strong. अध्याय क्रिएशन, उसको सिर्फ माफी नहीं चाहिए थी, उसको munawar भी साथ में माफी के चाहिए था। आज भी आपने आज तक भी नोटिस किया होगा। अब एंड में एक कहावत है कि जब नहीं मिल पाया तो उसकी ले लो, तो वो ले ली गई, that's it. अभी तो यहाँ पर ये दिख रहा है मुझे तो कि नहीं मिला तो उसकी ले लो, बिग बॉस ने ले ली, तो फिर भाई कोई और छोड़े भी क्यों, बढ़िया है, खत्म होने दो उसके सारे रिश्ते, सारे झगड़े, सारे अपने, सब खत्म होने दो, आए नए तरीके से नई जिंदगी में और नई जिंदगी जीने लगे, because he give a clear to everybody. बहुत अच्छा हुआ। विकी चाहे उसका दुश्मन होगा पर बातें निकलवा दी तो अच्छा किया। जब आयशा ने शुरू किया तो बाकी सारी girls, Anu thank you for the super chat, सारी गर्ल्स को यूज उसे रोकना चाहिए था। आयशा ने अपनी और मुन्ना दोनों की लाइफ स्पॉइल कर दी। प्राउड टू बी अभिषेक, बाकियों को डमना चाहिए, बाकी लोगों को मरना, डूब मरना चाहिए। हृदयम, बाकी लोग मजा ले रहे थे लोगों की बेइज्जती का, लोगों की इंसल्ट का आनंद ले रहे थे, तो उन लोगों ने वो सारा ले लिया बेटा, तो बस जिसकी बेइज्जती होनी थी हो गई यहाँ पर, उन्होंने खुश होके कर ली। मनु भाई लाइव सेशन देखो कि <clears throat> लाइव सेशन देखो, इस बात पे देखते हैं कि क्या व्यू है सबका। लाइव सेशन करो कि इस बात पे क्या व्यू है सबका। I support Munna, मैंने भी अपनी लाइफ में ये सब देखा है। मनीष डेफिनेटली लाइव करेंगे हम, मनु की जनता पे इसके बाद लाइव करते ही है तो हम लाइव करेंगे, नो डाउट। मेरे भी ने उसे तब एक्सेप्ट किया जब मैं डाइवर्सी थी। मेरे हबी ने, मेरे हस्बैंड ने मुझे तब एक्सेप्ट किया जब मैं डाइवर्सी थी। शादी के बाद अपनों ने अकेला किया, मगर फिर भी आज 15 साल की शादी है मेरी, कभी ताना भी नहीं मारा नहीं। घर की शादी में सारा खर्चा करने के बावजूद नहीं बुलाया। घर की शादी, सारी शादी में खर्चा हमने किया, उसके बावजूद भी नहीं बुलाया। आर्मी मैन की वाइफ हूं, खुशी हूं आज, ये है लव। प्ले विद धैर्य।
Play with Dhairya, आपके पति को मेरी तरफ से एक शानदार वाला सल्यूट और आपको शत शत नमन और रिस्पेक्ट। मजा आ गया इस बात को सुन करके कि रियली इसको बोलते हैं पति। And I love your husband, love you sir. भाई you will disagree with me but Munawar ढक्कन है, बिना फीडबैक के कुछ भी नहीं करता। फैशन फिएस्टा, फैशन फिएस्टा आप बहुत पुराने हैं, हमारे दरवाजे पे अक्सर आपने अपनी बात को रखा है, नोक किया है, डंके की चोट पे रखा है और हम आपकी बात को मानते हैं कि ढक्कन है वो कई मामलों में, लेकिन वीकेंड का वॉर वाला ढक्कन इसमें दिखाओ, बिल्कुल सही कह रहे हो। अभिषेक के अलावा कोई जेन्युइन नहीं लग रहा है, सब इवल लग रहे हैं। मनारा तो बिल्कुल साइको लग रही है। महेश डी, महेश बाबू भी है, एक महेश डी है। सोनाली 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 दिमन, सर मन्नारा को कॉल आउट क्यों नहीं करते वीकेंड पर अब तक? सोनाली, अब तुम्हारा दर्द और मेरा दर्द एक जैसा ही दर्द है, देखो किस दिन वो नंबर लगता है, जब लगेगा तब अपन दोनों मिलके देख लेंगे, अभी तो नहीं होगा। शायद इस वीकेंड पे कंटेंट सलमान सर के बाद बहुत है। मुर्तजा, मुर्तजा कैसे हो? I felt like Munawar was kept blank point and then focused to make the confession. He tried to maintain the dignity by trying to speak with her in alone. Very unfortunate. Exactly भाई यही हुआ, लेकिन आपको मैं बता रहा हूं बिग बॉस का शो ही ऐसा है साहेब, यहाँ पर ह्यूमिलिएशन तो पब्लिकल होगा, फिर अगर आप जीतते हो तो आपकी इंसल्ट भी पीछे से पब्लिकल होगी, फिर आपको जो करना है कीजिए। ये शो ही ऐसा है, ये कंसेप्ट ही ऐसा है मेरे भाई। भाई एक पोल हो जाए प्लीज, कौन कौन इस हालात से गुजरा है? आरिफ, आरिफ पोल हो जाए कि कौन कौन इस हालात से गुजरा है कह रहे हैं, वो तो आप लिख लीजिए, लेकिन मैं आपको कहता हूं कि आप लोग इसके लिए हम लोग चाहे तो अभी आप लोग 10-15 कहानियां मुझे दे देते हैं तो हम एक सीजन पूरा बना सकते हैं। अगर आपके साथ भी जिंदगी में कुछ अच्छा बुरा हुआ है तो आ जाइए, बता दीजिए। Guys do like the video. Hi Manu भाई, I feel very bad today, this is not entertainment. Munawar ने बहुत स्ट्रगल किया है यहां तक पहुंचने के लिए, इन लोगों ने पूरा रेपुटेशन उड़ा दिया। I hope he stays strong and people understand his side. Anusha Shetty, Anusha Shetty definitely मैं सोचता हूं कि लोग इसकी कदर करें और इसको समझें, because इन्होंने तो कोई कसर नहीं छोड़ी उसकी लेने में। आयशा आने से पहले दिन, अच्छा ये पढ़ लिया था। Jameel thank you for the super chat bro. जो भी हो नेशनल टीवी पे इतना घटिया दिखना, what a shit.
घटिया दिखाना, what a shit. भाई आजकल कौन डबल डेट नहीं करता, लड़कियां भी उसके पास क्यों जाती हैं? Because he has a fame, but showing this on national television, lol. Akram, Akram agree with you, मानता हूं इस बात को कि अगर आप भी किसी के पास जा रहे हैं, उसकी हिस्ट्री सारी बायो पता होने के बावजूद, तो आप भी कहीं ना कहीं कर तो प्यार ही रहे हैं। अब इस प्यार को आप माने नहीं माने और फायदे का प्यार माने नहीं माने वो मुझे पता नहीं, हाय बाय, ये तो आप पे डिपेंड करता है। बिल्कुल आप ठीक बोल रहे हैं। I think we are missing point. Ayesha only here after she got big project and after that she get a entry in Bigg Boss. She is here for limelight by defaming, for defaming. TYJ Gaming, TYJ Gaming agree, but कहीं ना कहीं प्यार भी मुझे दिखता है कि वो लड़की करती है उससे। Darshana Thakre, I can relate to Ayesha PC, I have been cheated by one boy as well. I felt him correct time पर, वरना वर्स्ट होता। सही समय पे नहीं पहचानती तो गलत होता। Cheating is the worst thing you can do to a person, worst. Darsha, okay, Darshana, sorry Darshana, ठीक है दर्शना जी, हम समझ सकते हैं किसी के पेन को कि जब किसी के साथ होता है तो वो बेहतर समझता है। मनु भाई मुझे नहीं समझ आता munawar ने अंजलि और मन्नारा के फीलिंग्स के साथ कहां खेला। munawar ने कभी रोमांटिकली अंजलि और मन्नारा को एनकरेज नहीं किया। एसडी पर अंजलि ने तो I love you बोला था ना उसको शो के अंदर, तो हर्ट हो सकता है किसी को किसी बात से, ऐसा ही दिख रहा है अभी तो, समझ रहे हो आप मेरे कहने का मतलब। मनु भाई I am very angry at BB. एक वक्त था जब बीबी बाहर से आने वाले को टोका जाता था कि बाहर की बातें मत की जाए, national television never should have been said और नहीं बोली जाए। सौरभ, सौरभ बिल्कुल आप ठीक बोल रहे हैं, लेकिन अब वो दिन रहे नहीं, बदल गए हैं दिन, बदल गए हालात। लोग कंटेंट नहीं देंगे तो बिग बॉस उनके छीछड़े निकाल करके भी कंटेंट लेंगे। Not defaming Munawar action but somewhere it's a question की नॉमिनेट होने पे सिंपैथी वोट्स के आगे जाने के लिए ही तो इतने दिन बड़ा के नहीं रखी थी बातें, संभाल कर नहीं रखी थी बातें। Sneha, Sneha have a point guys. Sneha ये बोल रही है कि इतने दिन से बातें रख रखी थी कि जब नॉमिनेट होंगे इनको निकालेंगे तो शायद पब्लिक सिंपैथी मिलेगी और एक्सटेंशन मिल जाएगा। आप इस पॉइंट के ऊपर क्या कहना चाहते हैं गाइस, नीचे कमेंट करके आप भी लिख सकते हैं। Sneha have a point. अगर कुछ लोग अभी भी munawar को सपोर्ट कर रहे हैं तो ये तुम्हारी सिस्टर के साथ होता तब पता चलता। Stop supporting a womanizer. Akshat का यहाँ पे ये कहना है। अक्षत, आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू को ऐसे रखिए कि मैं इस चीज को अच्छा नहीं समझ रहा, मुझे ये चीज पसंद नहीं आ रही। अगर लोग उसको सपोर्ट कर रहे हैं तो लोग बहुत ब्लाइंड है, समझ में नहीं आ रहा, but don't give a example to sister विस्टर and all, और किसी का भी आप कोई भी एग्जाम्पल मत दो brother. I am not against on you, I can understand your emotion and pain because you are relating with Ayesha's pain, but please consider the things. Such things happen in the real life too यार। क्या क्लियरिटी चाहिए बीबी को munawar से? सलमान को भी खुद के रिश्ते की क्लियरिटी नहीं है, बस टीआरपी के लिए किया। प्रणव, आप ये भी सोचने लायक है प्रणव, आप जो कह रहे हैं, जो भी हो इंसान है, गलतियां होती रहती प्रणव, जो भी हो, बिग बॉस कहां गया करियर munawar का? No one deserve to win the show, no one deserve to win the show, Bigg Boss killed their show showing negativity, toxicity. Amitosh, बताऊं आपको एक बात, आप समझना इस बात को कि इन्होंने इसके साथ ऐसा किया, राइट? आप समझो, हमने अभिषेक की इतनी गंदगियां देख ली कि अभिषेक ईशा के साथ क्या क्या किया हुआ है, वो ईशा ने बता दिया। अब इन दोनों में से जो भी जीतता है, आप सोचो कैसा इंसान जीतेगा। ऐसा हमारे पे पोर्ट्रे किया जा रहा है और अपने ही शो का इसको विनर बनाया जाएगा दोनों में से। तो आप सोचो बिग बॉस खुद अपने साथ भी क्या कर रहा है। इतनी गंदगी सिर्फ माल बेचने के लिए की और एंड में इन दोनों में से किसी एक को जिता दोगे और ये बोल दोगे कि फैंस ने जीता दिया। चीथड़े तो आपने उड़ाया बिग बॉस। दोनों लड़कों के बारे में आपने लड़कियों से कैसा बिहेव करने वाला दिखाया है। ये तो कितनी सोचने वाली बात है कि बिग बॉस चाहते क्या है बेसिकली। इस सिचुएशन में अच्छे अच्छे डिप्रेशन में चले जाते हैं, खुदा ना करे, खुदा ही बचाए munawar को, munawar के कैरियर को बर्बाद होने से। बहुत मेहनत की है इसने, unfortunately. Love to Munawar, love you Munawar and love you Manu भाई SD। अरे नहीं नहीं, ऐसे तो बहुत झेला है उसने, कहीं नहीं जाने वाला वो, पक्का है, वो हिम्मत वाला आदमी है, झेल लेगा, संभल जाएगा और बाहर की खुशियां, उसके फैंस का प्यार उसको खड़ा कर देगा। जब कोई शादी करने निकलता है वो बहुत सारे रिश्ते देखता है, इसको चीटिंग कैसे बोलेंगे? अगर munawar 10 लड़कियां देख रहा है तो गलत क्या है इसमें? Happiness to you 67, happiness to you 67। यहाँ पे गलती इतनी सी है कि वो एक दो के साथ इनमें से कुछ ज्यादा आगे तक सोच बढ़ चुका है, है ना? तो वो लोग वो चीजें भी बोल रहे हैं, राइट? वो लोग कह रहे हैं, वो बार बार धमकी इसी चीज की दे रही है और अगर शादी करनी है तो करे, बाकी लोगों को होल्ड पे ना रखे, ऐसा कह रहे हैं बाकी के लोग। चूहा बोलने वाला था ना मैं, रुक गया। Mannara Munna is a victim of fake Baba, remember he was talking about that uncle. You are the best bhai. I might be wrong, I am Soeb. Soeb ये कहना चाह रहे हैं कि उसको किसी बाबे बुब्बे ने फंसाया दिखता है कि बाबे गलती कर रहे हैं, बाबे पे डाल दो, चलो सही है। I love your review, don't see any winner in this season from Harpreet.
हरप्रीत, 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 हाँ नहीं लग रहा होगा आपको विनर, मैं समझ सकता हूँ हरप्रीत, लोगों से कनेक्ट होना मुश्किल है इस बार। जैसे आयशा मुन्ना वाले टॉपिक को स्टार्ट किया, विक्की भैया बोले अब अर्जुन आएगा, साफ साफ पता चलता है आयशा वोट्स के लिए ही है, cult fan of Munna. Imran ये कह रहे हैं कि सब शो के लिए उसने सारा नाटक किया। भले मुन्ना एक घटिया इंसान है पर इंसान है, बट एक इंसान है। बीबी कैसे लोगों की लाइफ ऐसे की तैसी कर रहा है, कभी भी करण कोई कुछ, कभी कोई कुछ बीबी के कारण कर ना ले। Ramesh have a point. बेइज्जती वाला एपिसोड फॉर हर फ्रॉम हरप्रीत, बेइज्जती वाला एपिसोड एग्जैक्टली। सॉरी भाई, पर आयशा का लेवल खुद के रिश्ते का जवाब लेने के लिए इतनी ज्यादा पर्सनल बातें खोली और मन्नारा की तारीफ से आज मैं खाता हूं कि मुन्ना I love you. Mannara की तारीफ से आज मैं कहता हूं कि Munna Munna I love you. Sohail, Sohail ऐसा क्या कहा था उसने, मैं तो चूक गया, मैं तो चूक गई, आपने सुन लिया, हम तो चूक गए। Somewhere same scenario happened with Siddharth Shukla, but he stand well with his point of view. ऐसा ही स्टैंड munawar को लेना चाहिए, उसके फैंस उसका साथ नहीं छोड़ेंगे। जुनेल, जुनेल प्रॉब्लम यही तो आ रही है, वो बोल नहीं रहा, वो बेचारा डर रहा है, शायद अपने बच्चे के चक्कर में डर रहा है कि मेरे पापा की इंसल्ट हो रही है। पॉपकॉर्न तमाशा, क्या अंकिता, मैं थोड़ा खड़ा हो जाता हूं भाई, एक साथ एक घंटे बैठा था। क्या अंकिता ने कोई, अच्छा सर कट रहा है क्या, बैठना ही पड़ेगा। क्या अंकिता ने कोई क्लियरिटी दी है सुशांत और उसके ब्रेकअप पे जो आज डिमांड कर रही है मुन्ना से क्लियरिटी की? यस पॉपकॉर्न तमाशा, आपने बहुत जबरदस्त वाली बात बोली है कि खुद तो करो नहीं और लोगों को गले पड़ जाओ कि हमें सबके सामने क्लियर होना चाहिए। अंकिता जी, आपने कब क्लियरिटी दी आपके पास्ट रिलेशनशिप की? आप अक्सर बताती हैं कि क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था, आपने कब क्लियरिटी दी जो आप किसी और से चाहती हो? मुन्ना तो क्लियर करेगा सबके सामने, ये बात हम सबके सामने हुई है। क्या अंकिता ने कोई क्लियरिटी पढ़ लिया है वाला कमेंट? मुन्ना के साथ बीबी ने बहुत बुरा किया, बहुत, बट कोई ना, अल्लाह सब जानते हैं और ये पब्लिक भी भाई, पब्लिक ये सब जानती है, ये आयशा को भी जानती है और बीबी को भी। हो पब्लिक मुन्ना को प्यार देगी, मुन्ना देखेगा कि पब्लिक उसे कितना चाहती है। सानिया खान, <clears throat> आयशा मुन्ना को प्यार करती है, उसकी गलती ये है कि सीधा सीधा बोल नहीं रही है। अरे आजकल बोलते ही नहीं है लोग, भगत सागर बोलते ही नहीं है, उल्टा इंसल्ट कर रही है। It's too bad, it's not good, sorry. आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लोग बोलते ही नहीं है, प्यार को तो प्यार कहना ही नहीं है, पाप पड़ जाएगा इनको, बेइज्जतियां करना आसान लगता है इनको। पता नहीं कहां चला गया मैं पेज पे। <clears throat> Ayesha को पता था कि नाजिला munawar एंड सिस के बारे में क्या बोली और वो कैसी है, तो आज बिग बॉस में देखकर ही munawar की धज्जियां उतारना जरूरी था क्या? और munawar मुझे बिल्कुल गलत नहीं लगा। शुभम ये कहना चाह रहे हैं कि आयशा को पता था कि नाजिला munawar की सिस के बारे में क्या बोली एंड वो कैसी है, कि उसने इस बात को भी यहाँ पर बाहर बाहर निकाला। बिल्कुल एग्जैक्टली, बहुत गंदा वर्ड था भाई वो तो, मतलब एकदम डरने वाला वर्ड था, अब उसके ऊपर कहीं सीन नहीं बन जाए बाहर। चिड़िया उड़ क्यों खेली, चिड़िया उड़ क्यों खेली, if she know about him, if he loved you know you now, what about justice to other girls also, why she told about Nazila story during ex-wife. Annu, Annu you have a point, strong point. Garima, Munawar should say to Mannara that you are not my friend and I don't need your advice and please stop hugging me. Munawar डरता क्यों है, बोलता क्यों नहीं है? और सलमान भी मन्नारा को कुछ नहीं बोलते। Mannara is a emotional blackmailer. कल तो वो ये भी कह रही थी गरिमा जी मुझे सैडिस्टिक प्लेजर मिलता है munawar को अगर तकलीफ हो तो। I wanted to know one thing, why this season is becoming destroying people. If things were wrong in personal life, then why can't things be personal? Aditya Kabra, very good Aditya Kabra, बिल्कुल आप ठीक बोल रहे हैं, बट ये वाली बात समझ में सारी दुनिया को आए। भाई मेरे साथ भी ऐसा सेम हुआ है munawar के जैसा, 8 साल से मैं रिकवर नहीं कर पाया अपने आप को, मुझे मरने की धमकी देती थी उसके बेड से, उसके बाद से आज तक। आर्यन ये कह रहे हैं कि वो भी एक ऐसी रिलेशनशिप में थे कि लड़की मरने की धमकी देती थी, वो उसको छोड़ नहीं पा रहे थे। आर्यन आप भी हमें मेल कर सकते हैं, मैंने भी लोगों को यहाँ पे कहा है कि अगर आपके पास कोई भी ऐसी स्टोरी है जो पब्लिक को कुछ उससे सीखने, समझने, जानने को मिल सकता है तो we can do a podcast. आप सिर्फ ऑडियो से रह सकते हैं, हम आपका जिला, एड्रेस, घर, मोहल्ला, कुछ भी आइडेंटिटी क्लियर नहीं करेंगे और हम लोग बात कर सकते हैं। बस पब्लिक को आपकी ऑडियो से मैसेज मिले कि वो अपनी जिंदगी को कैसे ठीक कर सकते हैं, किसी भी तरह की कहानी हो। अगर आप बिजनेस में कभी अप गए थे एकदम से या डाउन गए थे एकदम से, किसी भी तरह की कोई चीज हो तो we can talk on that. आप मेल कीजिए, हम लोग आपको कॉल करेंगे, हम आपसे कॉन्टैक्ट करेंगे और हम उसके ऊपर बात करेंगे। After this Bigg Boss immediately हम उस चीज को स्टार्ट कर सकते हैं। तो कोई भी अगर अपनी स्टोरी शेयर करना चाहता है, चाहे कामयाबी की चाहे हार की, मगर आप लोगों को शायद कुछ सिखा सकते हैं। आपके हर के अंदर एक ऐसी कहानी है जो कहानी एक तरह का लेसन है।
आपका भूखा रहना एक लेसन है, आपका कामयाब होना एक लेसन है। Struggle, kind of any kind of a struggle if you faced in your life, please share with us so we can like share this with public, लोगों को उससे कुछ सीखने को मिले। भाई अंकिता को क्लियरिटी दे भी दे तो कौन बताएगा कि सच भी बोल रहा है या नहीं, because Sushant नहीं है अब बताने के लिए कुछ भी बोलती रहती है। मनीष मैं आपको बात बताऊं, हिम्मत नहीं है किसी की कि the legend Sushant Singh वो नहीं रहे हैं, उनके बारे में कुछ गलत बोल पाए, वो बोल ही नहीं सकती, क्योंकि हम सब उसको जानते थे, सिर्फ उसकी शक्ल को देख करके हम उसकी शख्सियत को पहचानने वाले लोग हैं, वो इतना हमारा था, राइट। तभी वो घुमा घुमा के भले बोल दे जो बोलना है उनको, क्योंकि वो उनका रिश्ता है, वो बोल भी सकती होंगी। munawar कैसे बोलेगा, और उसने बोला भी तो लड़कियां कुछ ना कुछ आके, लड़कियां कुछ ना कुछ आके चिढ़ाते उलझाती, जैसे आज ये आयशा कर रही है। लड़कियां मतलब अधवाया क्रिएशन एक्चुअली ये कहना चाह रहे हैं कि munawar अगर कुछ बोलने की कोशिश भी करता तो आयशा इधर से उधर से कहीं ना कहीं से घुमा घुमा करके उसको कंफ्यूज कर ही देती, जैसे आज आयशा कर रही थी। लड़कियों में ये क्वालिटी होती है, वो कितनी बार माफी मांगे और कितनी बार जान ले लो उसकी। लव मुन्ना ये कहना चाह रहे हैं कि इनके कहने का पॉइंट ऑफ व्यू है। पॉइंट टू बी नोटेड, किसी के बेइज्जती पर लोग मजे कर रहे हैं, अगर यही रह गया है मेरा तो अब मन नहीं कर रहा बीबी देखने का, सब बर्बाद कर दिया। सौरभ, या सौरभ पॉइंट तो है आपकी बात में। भाई only issue was Munna was not defend himself. Def लिख रहे हो यार, इतना सा कैसे पढ़े हम, इतनी इंग्लिश हमको नहीं आती। इंदर DEF लिख दिया, डिफेंड हिमसेल्फ, ये तो उसकी गलती है बिल्कुल। ये लाइन क्यों मारती है, ये लाइन क्यों मरती है, अगर मुन्ना फिर BF बन जाता है तो सब माफ। I don't trust any more. Point to be noted. इतने घटिया आदमी को आप लाइन लगातार फिर भी मार रहे हो, उसकी बेइज्जती भी कर रहे हो, आपको सोचना चाहिए आयशा आप एग्जैक्टली चाहती क्या हो, एग्जैक्टली क्या चाहती हो, ये सोचने पे मजबूर करता है सबको। अभिषेक को छोड़कर सब लोग मजे ले रहे हैं, ओनली अभिषेक रियल दिख रहा है। आज अभिषेक ने दिल जीत लिया। Brain hurt family. Ayesha मेरे घर वाले क्या सोच रहे होंगे, फैक्ट कितनी परवाह थी तो नेशनल टेलीविजन पर आके खुद को और munawar को की इज्जत का जुलूस निकालने आई क्यों थी। Definitely fame game. Anushka ये कह रही है कि डेफिनेटली फेम गेम है, अगर अपने घर वालों की परिवार की परवाह थी तो यहां पर क्यों आ गई कि मेरे घर वाले क्या सोच रहे होंगे। भाई घर वाले भी ब्रेव हुए, मान लो कि अगर वो प्यार के लिए यहाँ आई है और उन्होंने कहा है कि जाओ बेटा लेकर के आओ, करके आओ, मजा आ गया ये बात सुन करके। भैया लड़कियां डरती हैं like me too and all, और अपना लॉ ही ऐसा है कि वो लड़की को सुनता नहीं सुनता है। प्रतीक भाई लड़कियां डरती हैं like me too and all, और अपना लॉ ही ऐसा है, लड़की लॉ ही ऐसा है वो लड़की की सुनता है। हाँ अपना लॉ तो खैर लड़की की सुनता है प्रतीक, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, लड़की की बात ज्यादा सुनता है हमारा law. It should be like, मैं नहीं कह रहा सारी लड़कियां सही या गलत होती हैं, वो मैं कहने वाला कोई भी नहीं हूँ, कौन सही कौन गलत होता है वो उनकी कहानी पे होता है डिपेंड, बट हाँ लॉ है थोड़ा। बीबी मेकर समर्थ ईशा एंड अभिषेक के पेरेंट को एक दिन बुला रहे हैं, कितने चालाक हैं। बीबी मेकर्स ईशा और अभिषेक के पेरेंट्स को ज्यादा टाइम के लिए बुला रहे हैं, हरप्रीत कह रहा है। <laughs> चंडाल चौकड़ी है बिगब्ॉस live फीड में। कल आयशा ने का भाई आया था तो उसने अभिषेक को कहा कि ट्रॉफी ना रुक नी, ट्रॉफी का रुख चेंज हो गया है, तो आयशा ने कहा मेरी वजह से हुआ है। जबीर, क्या बात है जबीर मियां, कल सुनते हैं। मुन्ना यस लड़की डिजर्व, ऐसी लड़की डिजर्व नहीं करता, प्यार नहीं मिला तो उसको बच्चे को मिले और वही ये सोच रहा है। मुन्ना अपने बच्चे और अपनी फैमिली के बारे में सोच रहा है और ऐसी लड़की वो डिजर्व नहीं करता। प्ले विद धैर्य ये कह रहे हैं। I am 33 and 20s में ऐसा रिलेशनशिप कांड सब के साथ होता है, बट ये पूरे इंडिया को क्यों दिखा रहे हो? पर्सनल मैटर लाइफ है, पर्सनल लाइफ में सॉल्व करो। लवेश, लवेश अब यहाँ पे कुछ पर्सनल नहीं है, सब बिका हुआ है। आपने एक गाना सुना नहीं होता, जैसे अभी थोड़ी देर पहले किसी ने कहा था, तो मैं आपको कहता हूं कि एक गाना सुनना आप, एक सॉन्ग है कि सब कुछ बिकता है, डैडी फिल्म का सॉन्ग है, कोक बिकती है, किरदार बिकते हैं, सस्ते दामों पे यहाँ भगवान तक बिकते हैं, ऐसा गाना है, मतलब मूर्तियों के बारे में। आप वो गाना सुनना, आपको बहुत मजा आएगा। डैडी मूवी का अनुपम खेर का सॉन्ग है। कोक बिकती है, सर बिकते हैं, धड़ बिकते हैं, सस्ते दामों में हर रोज खुदा बिकते हैं, सस्ते दामों में हर रोज खुदा या फिर अल्लाह या फिर ईश्वर, ऐसा कुछ बिकते हैं। गाना है, आप सुनना, आपको पसंद आएगा बहुत। वो मूर्तियों के बारे में कह रहा है कि जो लोग मूर्ति बनाते हैं वो लोग ईश्वर तक को बेचते हैं। भैया अंकिता मन्नारा के लिए चैट कर रही थी और आज उसने ही तमाशा बना दिया। ब्रेन एंड हेड क्या कर रही थी वो? चाट रही थी। मुन्ना की इतनी, अच्छा मुन्ना की इतनी भैया अंकिता मुन्ना की इतनी चाट रही थी और आज उसने ही सब कुछ खराब कर दिया, ऐसा कह के बोल रहे हो? पढ़ा मैंने आपका कमेंट, ओके हाँ बिल्कुल बात सही है, लेकिन लोग ऐसे ही हैं मेरे भाई। मनु भाई बस नॉमिनेशन हो गई तो ये सब किया है, वेट करो यही सब पता चलेगा, still we have 3 more weeks. Manish, हाँ मनीष डेफिनेटली वो देखेंगे ही, देखने के लिए बैठे हैं मेरे भाई। Sorry Ayesha had physical with sorry Ayesha had physical with Munawar knowing they are not in relationship, so that's not using you considered. Pahul, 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 point to be noted, absolutely point to be noted. पर अब munawar अपने लिए बात नहीं करेगा मैडम तो क्या करेंगे, कुछ नहीं कर सकते ना। Vikram Thakur, thank you for the super chat. Feeling bad for Munna, for God sake he has a son. Ankita Tyagi के बख्श दो उसको, उसको बच्चा है। डॉक्टर जुबेक के, I didn't find Ankita wrong today. I was little bit confused about like she is going there and there and there and there and try to sort out things. So that's why maybe I am wrong, sir. Maybe I am wrong. I'm not claiming on that like I am absolutely right. Dr. Nivedita, but didn't Aisha said they were not in a committed relationship and a big thumb down for Vicky and Samarth. Accept madam. Sanyal shorts, भैया मैं तो फैमिली एपिसोड देखने आया था, पता नहीं था ये सब देखना पड़ेगा। Sanyal shorts, absolutely agree with you. Sheikh Abdul sir, लेकिन ये किस चीजों के बारे में हम बात कर रहे हैं? क्या हम बिग बॉस किसी के पर्सनल लाइफ के बारे में देख रहे हैं? पॉइंट है सर आपका, लेकिन ये शो आजकल इसी तरह के कगार पर है, इसी तरह की हरकतें करता है। Brain head and family, sir आपका पहला कमेंट आ गया मेरे पास में। munawar के फैंस आज कुछ नहीं बोलेंगे सर, उनका आइडियल ईशा ऐसा है, अभिषेक ने आज प्रूव कर दिया वो रियल है। चिंटू ईशा सब मजे ले रहे हैं। पर आप इधर उधर मत जाओ, आप अपने पे फोकस करो। <clears throat> Not defending the Munawar, वो गलत था आज, बट मेरे को इसको फिर निकाल के फेंको, कुछ भी करो। सिमरनजीत पढ़ लिया था। अभिषेक बार बार रोक रहा था munawar को। महेश, मुन्ना अगर तुम भूल गए हो तो याद दिला दूं, आयशा जब घर में आई थी तो उसका स्टेटमेंट था कि उसका और मुन्ना नॉन कमिटल रिलेशनशिप था। पॉपकॉर्न तमाशा, पॉपकॉर्न तमाशा ये बार बार कहा इसलिए जा रहा है because Munawar ने I love you कह दिया था, लड़की ने नहीं बोला था, तो लड़की फिर भी क्लेम कर सकती है। मनु, जो लोग आयशा को ब्लेम कर रहे हैं कि यहाँ क्यों आई, तो entire me too movement was girl to came forward against those who are Not who are taking advantage of girls. Double date isn't that much wrong, but doing physical is wrong. Akash have a point guys. You can reply to them, reply to him, but in a proper and beautiful manner, जिस तरह उन्होंने अपनी बात को रखा है। Munawar life totally F up by BB for TRP. दिल कहता है, सही कहता है आपका दिल। ब्रेन एंड हेड, आज सर आज अभिषेक ने दिखा दिया, बाकी फेक विनर सिर्फ अभिषेक दिखा आज। वसीम अकरम, आयशा रिसेंटली भी, अकरम वसीम, आयशा आज रिसेंटली भी बोली थी दोनों नॉन कमिटेड थे। या definitely she said that कि हम दोनों नॉन कमिटेड थे, बट पता नहीं कौन सी चीज की लड़ाई है। आयशा munawar को गलत भी कहती है, फिर भी उसको बीएफ बनाना चाहती है तो वो गलत है, बट अभिषेक भी तो सेम करता है। वो ईशा को कहता है वो हार्टलेस है, मेरी माँ रोती है, रोती है कि छोड़ दे उसको, फिर भी उसी के पीछे पड़ा है। गरिमा, गरिमा हाँ देखो अब इन दोनों में से एक विनर भी है शो का। बिग बॉस ने इन सबके छीछड़े करने के चक्कर में क्या पता क्या ही कर दिया है। रिलेशनशिप में दो में से एक को चूज करना मेजोरिटी ऑफ लड़कों के साथ होता है, और मतलब चूज करना कंफ्यूजन। लोकेश कह रहे हैं मेजोरिटी ऑफ लड़के इसमें फंस जाते हैं। munawar is saying कि मुझे अपने बेटे के लिए देखना है, नाजिला ने मना किया कि वो रह नहीं सकती मेरे बच्चे के साथ, सब नेशनल टीवी पे ही होना था। बिल्कुल सही कहते हैं मेरे भाई। मैं हूं इंसान, ये मतलब एक चैनल का नाम है, मैं हूं इंसान। इतना ही वुमन के लिए स्टैंड लेना है तो BB 16 में साजिद खान के पर्सनल लाइफ क्यों नहीं एक्सपोज किया? अंकिता सिंह मेरे साथ ऐसा हुआ, यूजिंग सुशांत अगेन। सैयद लिख रहे हैं hats off to Abhishek, hats off Abhishek के लिए रिस्पेक्ट। MD Yasin, आज भी मन्नारा गलत, इतना हेट मन्नारा से not accepted. Mannara गलत मैंने इसलिए कहा क्योंकि मन्नारा तो मतलब कुछ और ही कर रही थी ना यार, तीसरी चीज ही munawar सिर्फ मेरा मेरे साथ रहे, इसलिए मुझे लगा। सॉरी अगर आपको गलत लगा तो, मेरा दिल कर रहा है आपसे माफी मांगने का। munawar माता, अरे यार पढ़ लिया था ये। Very disheartened to see for TRP for anything, personal life should be personal. Yes, if they talked all this is a conspiracy to broadcast. ये ब्रॉडकास्ट से सारा सब कुछ होना शुरू हुआ, आदित्य बोल रहे हैं। एंड सॉर्ट आउट लोग दिखाने के लिए आज डायलॉग मारा, एंड सॉर्ट होते हुए लोगों को दिखाने के लिए डायलॉग मारा Aditya Kabra. Aditya Kabra agree with you on every note. Nazila and Munna should open relationship में थे। नाजिला एंड मुन्ना शायद ओपन रिलेशनशिप में थे। आयशा और नाजिला को munawar की वजह से फेम मिला है। It's a give and take things. Munna हम बीबी, मुन्ना हमें भी वो चाहिए, हमें अब भी वो चाहिए, हमें भी अब वो चाहिए। ख्याति, ख्याति आप बिल्कुल ठीक बोल रही हैं ख्याति भारद्वाज, ये था तो रिलेशनशिप ऐसा ही, लेकिन अब चैट्स और स्क्रीनशॉट्स के सारे खेल हैं, देखिए अब आप। प्रतीक त्रिवेदी, ये भी क्या किसी नॉर्मल आदमी से बात करने लग जाती? था तो munawar कोई पर्सनैलिटी, तभी इन लोगों ने बात की थी भाई। ऑब्वियसली munawar एक पब्लिक फिगर था, फेम था, नेम था, तभी इन लोगों ने बात की थी। बीबी ने ईशा, समर्थ, अंकिता, विक्की, ये सब वल्चर हैं, सब पॉपकॉर्न लेके मजे ले रहे थे, लेने आए आ जाते हैं, कैसे कोई मूवी चल रही थी, fake people. Milton Kristen, wow क्या बेचते हैं आप। Samarth having fun of Munawar situation. Prateek Dwivedi, definitely Prateek. Gurmeet, feeling bad for Munawar, winner नहीं बनाना है तो ठीक है, बट इतनी बेइज्जती नहीं करनी चाहिए बीबी कंटेस्टेंट की टीवी पे, जो बीबी के ही शो की टीआरपी ला रहे हैं। Manu you are the best. Gurmeet, absolutely Gurmeet, agree with you. Rudraksh, Manu भैया Abhishek today proved he is a winning material, a real human with flaws but a good hearted, rooting for him. Rudraksh, नाम बहुत अच्छा है आपका। Brain heart heard head family. Abhishek को विनर देखना चाहते हैं सर, अब आगे देखते हैं क्या होता है, लेकिन रियल पर्सनालिटी अभिषेक की है। करण भाई आज बिना चिल्लाए अभिषेक अलग लग रहा था, घर वालों से अलग लग रहा था, हैट्स ऑफ टू हिम। बाकी मुन्ना की पर्सनल लाइफ क्या ही कमेंट करना। ये munawar के फैंस उस ही अभिषेक को गाली दे रहे थे एंड डिग्रेड कर रहे थे जिसने munawar के साथ, भाई पानी पिला दे, साथ दिया जस्ट because of वो उनको कंपटीशन बन गया। munawar का इतना साथ दिया जस्ट because वो कंपटीशन बन गया, तो ये किसी के सगे नहीं, दोगले हैं। और अक्षत, अक्षत गंदी बात नहीं बोलनी, आप अपने वाले की तारीफ करो मेरे भाई। मैं यहाँ पे कमेंट पढ़ता हूँ सारे प्यार मोहब्बत वाले, अच्छा अच्छा बोलो सैमी, बट आपकी बात बस फैंस के लिए कुछ मत बोलो, बाकी आपकी बात का पॉइंट बिल्कुल ठीक था कि लोग चेंज हो जाते हैं चीजों को लेकर के। सैमी फॉर you, हमें भी की थी मोहब्बत कभी किसी से, हमें भी चाहा था कभी किसी को, माना कि वो किसी और के हो गए, पर हमें फिर दुआ दी कि जहां भी रहे वो खुश रहे, रहे वो उसी के। सैमी फॉर you, क्या बात है सैमी साहब, एक सैमी जी की मोहब्बत थी, एक इनकी है।
तो ये कहना चाह रहे हैं अक्षत साहब, पढ़ ही लेता हूँ इनका कमेंट। ये munawar के फैंस भी अभिषेक को गाली दे रहे थे पहले, उसने उसके अगेंस्ट एक स्टैंड ले लिया या उसका कंपटीशन बन गया तो उसको ये गाली देने लग गए थे। ये किसी के सगे नहीं है, दोगले हैं munawar के फैंस। <laughs> इन्होंने ऐसा कहा है। अक्षत ऐसे नहीं बोलते, पर मैंने आपका कमेंट जानबूझ के पढ़ा है कि आप डिसअपॉइंटमेंट नहीं हो आपको, but this is not appreciated, मत करो ऐसे कमेंट कोई भी किसी को भी। बीबी मिशन कंप्लीटेड, नेगेटिविटी को बेचा और हमें खरीदा, इतनी रात को भी हम इस पे डिस्कस कर रहे हैं। बिल्कुल लविश खत्री, आप बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं, बीबी का प्लान पक्का हुआ। मनु आपका रिव्यू ऑसम है। I am from Brisbane Australia, मैं डेली ड्राइव करता हूं और आपका रिव्यू सुनता हूं। मेरी ड्राइव अप्रॉक्स 1 our की होती है। शैमी खन्ना प्लीज बहुत अच्छे से ड्राइव कीजिएगा, ढंग से घर जाइएगा, हमें ऑडियो पे ही सुनिएगा, वीडियो को गलती से भी मत देखिएगा और अच्छे से आप अपने घर जाइए। और सैमी साहब आपका कमेंट मस्त है, thank you, आप मेरे को इतनी दूर से ऐसे सुन रहे हैं साहब, तो अच्छा लगा ये। Manisha, whatever happened between Munna and Aisha was conclusion, then why publicly humiliating him just because he is a man playing woman card, it's not done. Manisha ये कह रही है। Paras Jain, I really want to know कि अगले सीजन में कोई आना चाहिए या सब देखने के बाद इस बद मेकर बहुत चीप हो गए हैं, क्या लोग आना चाहेंगे इस शो के अंदर? This very disgusting Manu भैया। पारस बिल्कुल ठीक कह रहे हो, लेकिन पैसा देख करके लोग फिर आ जाएंगे और फेम के चक्कर में। Interview someone from the music video here Manu भाई। म्यूजिक वीडियो मतलब कंफ्यूज्ड मेडिको, आप क्या कहना चाह रहे हैं? अंजलि, अब क्यों कोई सेलेब आएगा, बीबी मेकर्स are मतलब इंसान ही नहीं है कहना, अनह्यूमन कह रहे हैं इसको। ईशा चिंटू आज munawar के तमाशे के मजे ले रहे थे, उसको ये नहीं पता इनका भी यही हाल है। अभिषेक लव you, हाल है बाहर, ब्रेन एंड हेड। अच्छा हाँ बिल्कुल ठीक कह रहे हो, बाहर इनकी भी यही हालत है। दिल कहता है Ayesha saying that my parents why you came here, अगर आपके पेरेंट्स देख रहे हैं तो आप यहाँ आई क्यों? 143 Manu, thank you. BB this year गंदी दीवारों पर पढ़ लिया था ये। अभिषेक हर जगह स्टैंड लेता सही गलत पे, he is a winner. Munna love नहीं ऐसी लाइफ पार्टनर सर्च कर रहा है। अच्छा ये पढ़ लिया था हमने अवधि का comment. Munawar is a confused father. First he felt Nazila will be the one, latterly found Aisha is the one. Galaxy life 9। इन्होंने बहुत सिंपली munawar के बारे में आपको बता दिया है, अगर आप समझना चाहें तो, कि munawar की लाइफ के कंफ्यूजन्स क्या हैं। अंकिता जी को सब पता होता है कि अभी अभी का फेक Claustrophobia, Munna toxic और कैसा इंसान है ये, दिल दिमाग और सच्चाई वाली मूरत कहाँ से लगती है। पूजा जी कह रही है फेक है, हर किसी के बाद में बड़े बड़े स्टेटमेंट्स देती रहती है अंकिता के लिए। मुन्ना का life after divorce is blind the behind the bars ही लिखा था, मगर मनु कैसे बिलीव करूं इसमें repeat telecast but and national television because he is very very clever. RD Medico, RD Medico point to be noted, clever है लेकिन आज तो फंस गया था और गलत था, सॉरी भी मांग ली है। मोनिल, ऐसा लग रहा है कि नाजिला ने अच्छे से उल्टा समझाया आयशा को और आयशा को अंदर भेज दिया, खुद नहीं आई। नाजिला को बैंड बजानी थी तो वो आयशा के थ्रू बजा दी, जो उसको बैंड बजानी थी उसने आयशा के थ्रू बजा दी। मुझे ऐसा नहीं लगता, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि दोनों में से ज्यादा गुस्सा जिसको था, जो आना चाहता था वो आ गया, जो नहीं आना चाहता था वो नहीं आया। बट हो सकता है आपकी बात भी ठीक हो। Sorry but I think Munawar is a toxic and so is her his ex. वापस पढ़ते हैं इसको। Sorry but I think Munawar is toxic and so he की जगह पे लिखा है इन्होंने, so is his ex. If he wins the cheating will be looked upon as cool and happening. Ritz ये कह रहे हैं कि भैया munawar faruqui किसी कीमत पर जीतना नहीं चाहिए। Mohammad Awez, really hats off to you Manu bhai, you are a gem, thank you brother. Pranav Patel, sir Munawar is wrong but such thing could have been sorted on a personal level. पढ़ लिया था ये वाला कमेंट हमने। munawar को सिर्फ अभिषेक ही सपोर्ट कर रहा है, बाकी सारे तमाशा देख रहे हैं। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं Brennan head. Sir ji, Munna day one से शो के लिए, बीबी के लिए, व्यूवर्स के लिए, सबके लिए फेक कर रहा है। He is doing what people want to see, tell me how he is real. Sir ji not claiming, sir ji अभी मैं कोई क्लेम नहीं कर रहा उसके बारे में ना, आज तो कम से कम। ऐसा लग रहा है कि नाजिला ने, अच्छा ये पढ़ लिया हमने। पूनम भाई क्लियर कर दो फैंस, आयशा बेटे के साथ एक्सेप्ट कर रही है munawar को, 21 साल की मां बनने को रेडी थी, अभी भी लोग आयशा को हेट कर रहे हैं। भैया पूनम ये कह रही हैं कि भाई क्लियर कर दो फैंस को, आयशा बेटे के साथ एक्सेप्ट कर रही है, वो रेडी है, 21 साल की होके भी वो उसके साथ रहने को तैयार है, अब इनके बीच में सॉर्ट नहीं हो रहा है, आप लोगों को बता दो ये, मतलब वो कह रही है कि वो तो रेडी है। मतलब Ridhima, don't know why but I cried Munawar and Ayesha both sir, do you think Ankita and Abhishek were Today, APT today and Munawar was too bad and bitchy. Mannara, sorry, Mannara is too bad and bitchy. आप ये कहना चाह रही हैं कि अभिषेक और अंकिता ने बहुत अच्छा किया आज, munawar और आयशा की हालत पे आपको दया आ रही है। प्रतीक भाई, जो मुन्ना की सिचुएशन है और उसे जो भी अपनी लाइफ में क्या बहुत से लोगों ने नहीं किया है, जो मुन्ना ने किया है वो बहुत से लोगों ने नहीं किया अपनी जिंदगी के अंदर। क्या मुन्ना को जैसे डर है कि वो बहुत सी लड़कियां डरती हैं, बहुत से लड़के डरते हैं, लाइक मी टू। मतलब ये प्रतीक कह रहे हैं कि मैं भी डरता हूं। मैंने ये कमेंट पढ़ लिया तभी मैं थोड़ा कंफ्यूज हो रहा था। गुस्से में अच्छी इंग्लिश बोलते हैं मनु भाई। ये वही munawar है जो बिग बॉस जब राइडर की वाट लगाता था तब भी हंस हंस के मजे लेता था। For me Abhi is the winner. Akash, Akash thank you for compliment कि मैं गुस्से में अच्छी इंग्लिश बोल रहा हूँ, और साथ ही साथ आपने जो बात कही वो भी बात तो आपकी ठीक है, हंसता तो था, आज इसका नंबर आया। भाई नानी नी आ रही क्या आज? अरे आकाश, आशीष आ रही है नींद, मैं तो चला। आप मनु की जनता पे पहुंचिए फटाफट। Guys love you, bye, take care. आपका दोस्त आपका होस्ट manu punjabi. कल मिलते हैं। अपनी मम्मी को बोलना मनु आपसे बहुत ज्यादा प्यार करता है। पैरी पौना 1.5 घंटे का एपिसोड, 1.5 घंटे का रिव्यू। Mummy love you.